हम लोगों का जो मुख्य चिंता का बिंदू है या कुछ करने का है वो ये है कि अपने देश को स्वावलंबी बनाना है, स्वदेशी बनाना है और हर तरह के परावलंबन से मुक्त करना है उसी के लिए ये सारा प्रयास है जिसको हम लोग आसा दिमचावां दोलन कहते हैं ये जो गेट करार है, ये जो डंकल प्रस्ताव है शुरू में जिसको कहा गया वो परावलंबन का सबसे बड़ा इस समय तंत्र जैसा है, परावलंबी तंत्र है पूरा, हमको परावलंबन में फसाने वाला है पूरी तरह से और ये परावलंबन जैसा पहले आया अंग्रेजों के जमाने में उससे भी ज़्यादा कुछ खराब होने वाला है अंग्रेजों के जमाने का जो परावलंबन था हमारी जो गुलामी थी उससे भी जादा खराब अभी अगले आट दस वर्षों में इस देश में आपको दिखाई देगी हम लोग पहले से परेशान थे इस बात के लिए कि अंग्रेज गए लेकिन अंग्रेजों का तंत्र जो परावलंबी था हमारे लिए वो नहीं गया वैसे का वैसा ही है अब उससे भी जादा परावलंबन का एक नया प्रयास इस देश में शुरू हो रा जिसको हम गेट करार कहते हैं ये जो गेट करार है उसके बारे में अक्सर मैंने मेरे व्याख्यानों में कहा है आज मैं आपसे उसके बारे में चर्चा करूँगा गेट करार की कॉपी में लेके आया हूँ उसके कुछ प्रोवीजन्स हैं जो आपको मैं दिखाऊंगा आप में से किसी की और ज़्यादा एक्षा होगी तो उसको फोटो कापी करा लेंगे लेकिन मेरे मन में एक बात है वो मैं आपसे पहले शेयर करूँ कि ये गैट करार को समझने के पहले थोड़ा एक और बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ जो हमारी समझ बनाने में बहुत मतद देगी तो गैट करार के बारे में थोड़ी सी बात और थोड़ी सी हमारी और ज़्यादा समझ बनाने में दोनों अभी ये जो गैट करार है उसके बारे में छोटी जानकरी तो आपको मिली उस दिन जब अर्थवे वस्था का सत्र हो रहा था और उस सत्र में ये कहा गया कि ये जो पूझी का खेल है उसको नियंतरित करने के लिए अमरीकियों और यूरूपीय लोगों ने ये संस्थाएं बनाई जिनको IMF कहते हैं, World Bank कहते हैं उसी में से एक संस्था बनी जिसको GET कहते हैं, Journal Agreement on Trade and Tariff ये बनी 1946-47 में जब भारत आजाद हुआ बाचीत शुरू हो गई 1945 में 1945 में दूसरा विश्यूद में जब खतम हो गया तो उसमें सबसे बड़ी समस्या ये थी कि बरबादी बहुत हो गई यूरोप के देशों में बहुत बरबादी हो गई अमरीका में उतनी नहीं होई थी, यूरोप में सबसे ज़ाला बरबादी होई थी अब जापान में भी काफी बरबादी होई थी तो ये जो बरबादी है उसको फिर से ठीक करने के लिए व्यवस्थित करने के लिए ये संस्थाएं बनी गैट बना, I.M.F. बना काम इनका ये था I.M.F. का काम क्या था वो आपको उस दिन के व्याख्यान से समझ में आया होगा कि पुझी को निहंतृत रखना पुझी को निहंतृत रखना वो उनका मुखे काम था International Monetary Fund अंतराश्पी मुद्राकोश पूजी के प्रवाह को नियंतरित रखना कभी किस देश को क्या पूजी की जरूरत पढ़ जाए वो उपलब्द कराना लेकिन ब्याज पर मने करजे दे कर वर्ड बेंग का ये काम था कि ये जो धोस्त हुआ है पूरा का पूरा बिल्डिंगें गिर गई हैं हॉस्पिटल्स गिर गई हैं बंबारी बहुत हुई थी लोग मर गए हैं स्कूल तूट गए हैं रमशालाय तूट गई हैं इन सब को फिर से खड़ा करना उसके लिए करज देना तो विशुबैंक एक संस्था बनी जो प्रोजेक्ट्स लोन देती थी आज भी देती है प्रोजेक्ट्स माने यही सब इस्कूल बना देना हॉस्पिटल बना देना सड़क बना देना या कहीं पर डेम बना देना या कहीं पर रिजर्वायर बना देना ये सब व्यवस्ताओं के लिए अगर किसी को करज चाहिए तो विश्व बैंक बन गया और पूजी के प्रवाह से कहीं कोई देश में गड़बली आती है उसके लिए करज चाहिए तो IMF बन गया और व्यापार के प्रवाह को नियंतरित करने के लिए गैट बन गया जर्नल इसके कुछ नियम थे उसमें एक बड़ा महत्वपूर नियम ये रहा कि कभी भी कोई देश दूसरे देश के साथ जो व्यापार करेगा अंतराश्पी व्यापार जिसको कह सकते हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिजनेस जिसको कह सकते हैं वो व्यापार जो होगा उसके मूल सिध्धान्त या मूल उद्देश तै हो गया 1945 में कि गेट क्या करेगा गेट एक इंसिट्यूशन होगा वो इंसिट्यूशन दुनिया के आपस में व्यापार करने वाले देशों के बीच के आयात-निरियात के नियम का निरधारन करेगा अब वो कैसे मैं एक उधारन द हमें उनसे कंप्यूटर खरीदना है तो चाय को बेचने का कोई नियम होगा कंप्यूटर खरीदने का कोई नियम होगा वो नियम बनाने का काम गेट करेगा ये था गेट का मूल प्रिंसिपल यही था मुख्योद देश दो देशों के आपसी व्यापार के लिए कहीं भी कु उन बनाने का काम गैट करे और ये गैट जो था वो कुछ इसी तरह का था जैसे United Nation है United Nation की कलपना आपको है संयुक्त राश्ट है संयुक्त राश्ट में क्या है सभी देश मेंबर हैं तो मेंबर देश मिलकर कुछ नियम बनाते हैं ऐसे ही होता है ना तो वैसे ही गैट के कुछ मेंबर देश थे उन्होंने मिलकर नियम बनाए तो जो मेंबर देश होते हैं उनका एक एक प्रतिनिधी वहां रखा जाता है गैट जब बना 1945-46 में शुरू हो गया तो उसके करीब 45-46 देश उस समय मेंबर थे भारत उसमें से एक था भारत गैट के जनम से ही गैट का मेंब हैं ऐसे ही अमरीका था ब्रिटेन था फ्रांस था जर्मनी था स्वीडन था स्विसलेंड था दुनिया में 200 देश लेकिन उसमें से मातर 45 देश उसके मेंबर थे इन 45 देशों का आपस का व्यापार भारत ने फ्रांस को कुछ बेचा फ्रांस से कुछ खरीदा भारत ने अमर हैं तो की बात ये जाननी चाहिए कि गैट की भूमिका ये कभी भी नहीं थी कि कोई देश अपने आंतरिक व्यापार के लिए क्या कानून बनाता है व्यापार दो तरह का होता ना एक देश के अंदर हम यहां सेवागारम में कुछ बनाते हैं बंबई में ले जाके बेचते हैं बंबई में कुछ बनाते हैं राजकोट में ले जाके बेचते हैं कहीं कुछ बनाते हैं कहीं कुछ बेचते हैं ये आंतरिक व्यापार तो गैट का कभी भी ये ताकत नहीं रहा कि देश के आंतरिक व्यापारिक कानून से कोई छेड़ चाड़ वो कर सके लेकिन जैसे ही देश की सीमा खतम हो और आपका व्यापार विदेशी हो जाए वहीं पर गेट के नियम काहिनून लागो हो जाते थे कोई वस्तु आपने बैंगलोर में बनाई और त्रविंद्रम तक अगर आप बेचने ले जाते हैं तो उस पर गेट वेट कुछ नहीं है त्रविंद्रम में समुद्र में डाल दिया और आपने भारत की सीमा क्रोस किया जैसे ही भारत का समुद्री सीमा खतम हुआ तुरंत जो है क्या हुआ गेट लागो हो गया ये थी गेट के सीमा, सीमा समझ गए, कि ये सीमा में गेट काम करेगा, उद्देश ये क्या है, अंतराश्ट्रिय व्यापार के नियमों को इलिए, एक दूसरे देशों के आपसी जगड़ों को दूर करने के लिए, व्यापारिक जगड़े खास कर, ताजनेतिक नहीं, में 45 देश मेंबर थे, उन्होंने और भी देशों को मेंबर बनने के लिए इसमें लाया, उनको प्रेरित किया, तो धीरे धीरे संख्या बढ़के 70 हुई, फिर 77 हुई, फिर 90 हुई, फिर 126 हो गई, आज दुनिया के 126 देश गैट के मेंबर हैं, ऐसा कह सकते हैं, अब रमजा उस दिन के व्याक्यान में, तो कभी पूजी जो है अनियंत्रित हो जाती है, तो व्यवस्थाइं बिगड़ जाती है, अब व्यवस्था कैसे बिगड़ती है, यूरोप और अमेरिका में ऐसा पिछले 200 साल से चलता है, शाइद 300 साल से भी चलता होगा, कि बार बार म मंदी आती है, 10-20 साल में, 30 साल में तो आई जाती है, ये एक नियम जैसा है, ये हम लोग अगर देख रहे हैं, पुछले 1800, 1700 से कुछ डॉकुमेंट्स हम देख रहे हैं, तो ये दिख रहा है, हर 30 साल में, 20 साल में मंदी आती है, मंदी का अरथ आप समझते ही है, माल बहुत होता है लेकिन खरीदने वाले नहीं होते ये मंदी आती रहती है तो मैक्सिमम 30 साल में तो आ ही जाती है कभी कभी बहुत कोशिश करो तो 40 साल लेकिन 30-40 साल 30-40 साल में मंदी आती रहती है अब उनके लिए परेशानी हो तो जैसे ही मंदी आती है तो उनका ये साइकल तूटता है साइकल कैसे तूटता है जब आप उत्पादन पूजी से कर रहे हैं और बाजार के लिए कर रहे हैं आप ध्यान इस बात कर दें कि भारती अरती विवस्था के बारे में आपने जो समझा है पिछले छे दिनों में कि हमारे हाँ उत्पादन जो हो रहा है वो अपनी जरूरत के लिए हो रहा है गाओं के लिए हो, शहर के लिए हो तालुका के लिए हो, तहसील के लिए हो उत्पादन अपनी जरूरत पूरी करने के लिए और यूरोप और अमेरका में हो रहा है उत्पादन बाजार में बेचने के लिए अब क्या होगा जब मन्दी आएगी तो बाजार में माल बिगना स्वाबी ग्रूप से कम हो जाएगा मांग कम हो जाएगी divine कम हो जाएगी यह होता रहता है और ये क्यों होता है? उसका एक कारण है. उसका कारण ये है कि जो मानव सुभाव है, वो बदलता रहता है. कुछ चीजों में फिक्स रहता है, कुछ चीजों में बदलता रहता है. फिक्स कहां रहता है? जो माननिता होती है, वहां फिक्स रहता है. लेकिन सुभाव में कभी- माया है इसमें नहीं पसना है मैं तो हिमाले जाता हूँ परिवर्तन हो गया ठीक है अब कल तक वो करोड़ पती था तो उसके उपभोक करने का एक पैटरन था 10 जोड़ी जूते चाहिए 50 जोड़ी सेंडल चाहिए 50 जोड़ी कुरते चाहिए पजामे चाहिए या शर्ट चाहिए या ट्राउजर चाहिए पैंट चाहिए या टाई चाहिए या कोट चाहिए तरह तरह के परफ्यूम्स चाहिए वगरा वगरा तो उसका एक कंजम्शन का पैटर्न था कल को वो कहता जी मैं तो हो गया सन्यासी तो सन्यासी होना और एक दिन पहले तक जब वो करोड़ पती था तो अंतर क्या है अंतर कंजम्शन के पैटर्न का है और कुछ खास अंतर नहीं है माननिता उसकी नहीं बदलेगी माननिता उसकी फिक्स हैं वो तो वैसी रहने वाली है पैटर्न बस इतना ही बदलेगा कि वो कहेगा अब तुझी मैं एक ही कुरते पजामे में मेरा काम चला सकता हूँ या दो में चला सकता हूँ या दस में चला सकता हूँ पहले जितना नहीं चाहिए अब मुझे मैं तो नंगे पहरी चल सकता हूँ ये जो है ना ये होता रहता है ये चक्र चलता रहता है ये भारत में भी होता है, अमेरिका में भी होता है यूरोप में भी होता है यूरोप और अमेरिका में ये जब आ जाता है समाज में तो बहुत डर पैदा हो जाता है अगर आप मन से सन्यासी होने लगें माने कल तक आप कहते थे कि मुझे तो सौ जोडी कफड़े चाहिए फिर आपने का ये काई के लिए चाहिए सौ जोडी अभी दो जोडी में ही काम चलेगा या थीन में ही चलेगा तो वो खत्रा हो जाता है यूरोप में अमरिका में क्योंकि उससे प्रोडक्शन में कमी आती है डिमांड कम होती है तो प्रोडक्शन कम होता है प्रोडक्शन कम होता है तो फिर वो प्रोफिट कम होने लगता वो पूरी साइकल तूटना शुरू होती है तो वो हमेशा कोशिश ये करते हैं कि किसी भी तरह consumption गिरने ना पाए society में क्योंकि वही उनके लिए मूल है अब जब consumption गिरना शुरू होता है तो मंदी आती है तो फिर वो ये तलाश करते हैं कि भाईया माल बनाना तो बन मत करो क्योंकि अगर वो माल बनाना कम करते हैं तो उनकी पूरी की पूरी economics फेल होती है तो वो कहेंगे माल बनाना तो कम मत करो अब देखो दूसरे किसी देश में गुंजाईश है कि अपने माल बेचने की तो उनके पास जो सामान होगा जो surplus होगा जो production है उसको लेके वो दूसरे देश में बेचने के लिए जाएंगे अब दूसरे देश में बेचने के लिए जाना है तो निश्चत रूप से उसके लिए डिमांड खड़ी करनी पड़ेगी और विवस्था वैसी बनानी पड़ेगी तो ये जो get करता रहा वो यही काम करता रहा कि कभी कभी जब बहुत मंदी आ जाए तो उस मंदी से यूरोप और अमेरिका के देशों को बाहर निकालने के लिए दूसरे देशों में अपने सामान के डिमांड बढ़ाने के लिए वहां की सरकारों के ऊपर कुछ नियम काइदे कानून लागू कराने के लिए वो काम कुछ होता रहा ऐसा हो गया 1970-1970 में बढ़ा पहमाने पर ये मंदी जैसी आ गई और वो मंदी आ गई क्योंकि ये जो तेल कंपनिया है ना इन्होंने अचानक से भाव बहुत बढ़ा दिये थे ओपेक जो एक संगठन है उन्होंने बहुत तेज भाव बढ़ा दिये भाव बढ़ा दिये तो उसमें बहुत प्राब्लम होई वो मंदी और बढ़ती गई 80 में जाके बहुत भहनकर हो गई और 1984-84 में तो बहुत ही जादा हो तब ये चिंता हो गई यूरोप और अमेरिका के अर्थशास्त्रियों को तो उन्होंने एक मीटिंग बुलाई उरुगवे नाम का एक देश है वहाँ पर मीटिंग बुलाई सितंबर के महिने में 1986 में मीटिंग दस बारे दिन चली वह मीटिंग को उरुगवे राउन कहा गया उरुगवे एक देश है लेटिन अमेरिका में आप नक्षे में देख सकते हैं मीटिंग चली दस बारे दिन उस मीटिंग में यही विचार हुआ कि भाई ये मंदी आये अब क्या करना तो उसमें कुछ एक अर्थशास्त्रियों ने ये सुझाओ दिया कि अब तो एकी रास्ता है कि अमेरिका और यूरोप की कंपनियों ने सामान तो बहुत बना रखा है और अपने बाजार में बेचने का गुझाईश नहीं है स्टेगनेशन आ गया है कंजम्शन पैटर्न में अभी बहुत ज़्यादा संभावना नहीं है एकी रास्ता है कि दूसरे देशों में बेचो अब दूसरे देशों में बेचो औरुगवे राउन में ये तै किया गया कि अब गैट नाम की जो संस्ता है वो ये काम भी करेगी कि दूसरे देशों की सरकारों की नीतियों को बदलवाने के लिए कानून को बदलवाने के लिए नियम को बदलवाने के लिए दबाओ डालेगी और नीपिया कानून नियम कैसे बदलवाने हैं ताकि उनका बनाया हुआ माल हमारे देश में बिखे या चाइना में बिखे या इंडोनेशिया में या मलेशिया में या जो गैट के मेंबर कंट्रीज हैं उन में, सब में तो 1986 में ये शुरू हो गया अब होँआ गया कि भारत में शुरू में तो भारत की सरकार ने इसका विरोध किया लेकिन धीरे धीरे वो विरोध डीला पड़ता गया शुरू में बहुत विरोध किया, 1986 में और विरोध क्यों हुआ क्यों कि ये जो गैट का निगोशियेशन होता है तो इसमें Finance Secretary जाता है, वो मुख्य प्रतिनिधी माना जाता है, कभी-कभी Finance Minister जाता है, Industry Commerce Minister भी जाते रहते हैं, Commerce Secretary भी जाते हैं, तो प्रतिनिधी स्वरूप भारत की तरफ से एक व्यक्ति थे उस समय 1986 में, उनका नाम था SP शुकला, महरास्ट्रकेडर के IAS Officer रहे, बाद में Secretariat में चले गए, वो जाते थे Trade Representative भारत के, 1986 में जब उरुगवे राउंड हुआ, उनको बहुत समझ है भारत के बारे में, हमारी उनसे दोस्ती भी है, और दोस्ती हुई वो इसी कारण से हुई, गैट के चक्कर, उनको भारत की बहुत समझ है, भारती अरथववस्ता की समझ है, भारती है, समाज की भी काफी समझ है, तो उनको तुरंन समझ में आ गया कि ये कुछ गडबड हो रहा है, तो उनने पूरी ताकत से विरोध किया, और इतना विरोध किया, कि दुनिया के बहुत सारे दूसरे देशों को अपने कर लिया ब्राजील को साथ में ले लिया इजिप्ट को साथ में ले लिया बात क्या चल रही है बात ये चल रही है कि दूसरे देशों की आंतरिक नीतियों में कानूनों में फेर बदल कराओ ताकि विदेशी माल दूसरे देशों में अमरीका और यूरोप का माल दूसरे देश उमें बिख सके, इसके लिए दबाओ डालो, तो ये S.P. शुकला जो थे, उस समय भारत के Finance Secretary हुआ करते थे, उन्होंने बहुत ताकत से विरोध किया, और ये, उन्होंने एक संकल्ब सा ले लिया, कि जब तक मैं Finance Secretary रहूँगा, इसको होने नहीं दूँगा, तो उसके लिए बड़ा अच्छा काम उन्होंने किया, उन्होंने क्या किया, कि दुनिया के ये जो गरीब देश हैं, तथाकतित गरीब कहना चाहिए, गरीब तो वैसे कोई देश नहीं है, जिनके पास संसादन और वो क्लब की ताकत से यूरोप और अमेरिका का विरोध उन्होंने शुरू किया, उस क्लब में 77 देश थे, 77, आप सोचिए एक आदमी क्या कर सकता है, ये जो कई बार बात होती है ना कि हम क्या कर सकते हैं, हम तो कुछ भी नहीं कर सकते, लेकिन एक आदमी क्या कर सकता है एक अकेला finance secretary भारत देश का, दुनिया भर में गूमना उन्होंने शुरू किया, ब्राजील गए, इजिप्ट गए, नाइजिरिया गए, सुडान गए, लीबिया गए, वहां गए, इंडोनेशिया, मलेशिया, सब सरकारों को जाकर उन्होंने कन्विंस करना शुरू किया, ती से जादा नहीं है, और इधर सब अफरीका, एशिया, लेटिन अमेरिका मिला दो, तो ये सवासों से उपर बैठते हैं, तो 77 देश एक साथ, और ये 20-25 देश एक साथ, तो उनकी तूती बंद हो गई, फिर उन्होंने एक नया खेल शुरू किया, उन्होंने का कि अब तो य एकता हो गई है, अब ये एकता तूटेगी नहीं, तो उनका माल भारत जैसे देशों में बिकेगा नहीं, एस भी शुकलाने सरकार में रहके वही काम किया, जो इस समय हम यहां कर रहे हैं, स्वादेशी का ही काम उन्होंने वहां किया, अपने देश के उद्योगों को बचा अपने संसादनों को बचाना बहुत जरूरी है, इसलिए विरोध किया, और उनका यह कहना था कि सिर्फ हमारा ही नहीं, दूसरे देशों का भी बचाना, जो हमारे जैसे है, फिर क्या हुआ कि खेल क्या शुरू हुआ, अमरीका ने भारत बेश की सरकार के उपर 1989 में एक परण दिया, तो वर्ड बेंक का चिट्थी आ गया, उसमें क्लियरली लिख दिया गया कि SP शुकला को हटाओ, हाँ, सीधे चिट्थी में आ गया, SP शुकला को हटाओ, अचा और उसकी शर्त ये थी कि आपको अगर कर्ज चाहिए, तो SP शुकला को हटाओ, अमरीका से कर्ज लेना है, वर्ड बेंक से लेना, IMF से लेना, तो SP शुकला को हटाओ, तो भारत सरकार ने थोड़े दिन तो सोच विचार किया, 1989 में आप जानते हैं सरकार किसकी थी, मने मिश्र सरकार आ गई थी, जिसमें बीपी सिंग प्राइम मिनिस्टर हो गए थे, कॉंग्रेस सरकार ग ना था, बोफोर्स का मुद्धा पूरे देश में उस समय चर्चा में आया था, करप्शन करना रहा था, राजीव गांदी चले गए थे और ये वीपी सिंग आ गए, वीपी सिंग सरकार में, और ये जो फाइनेंस सेक्रेटरी थे, मिस्टर SP शुकला, ये राजीव गांदी के जमाने में भी थे, वीपी सिंग जब आये तब भी वोई फाइनेंस सेक्रेटरी थे, अब उनको सीधे चिठी आ गया कि ये हटाओ, इनको, ये तो रहते नहीं होगा, और उनी के एक मित्र थे, SP शुकला के, उनका नाम था मुझकुन दुबे, वो उस समय फॉरिन सेक्रे अब जब सरकार को इस तरह का सीधे आ जाता है, वर्ड बहिंग से, तो फिर सरकार के हाथ पर फूल जाते हैं, तो बीपी सिंग ने इनको हटा दिया, SP शुकला को हटा दिया, मुझकुन दुबे तो थोड़े समय बाद रिटायर होगे, लेकिन SP शुकला को हटा दिया, को बहुत खराब लगा, और वो आज भी ये कहते हैं, कि मेरी सेवाओं का मुझे ये इनाम मिला, मैंने राश्ट वक्ती दिखाई, देश वक्ती दिखाई, तो इनाम ये मिला, कि मैं फाइने सेक्रेटरी था, अब मैं ट्रांस्पोर्ट सेक्रेटरी हो गया, उन्होंने एक व्यक्ती को सेक्रेटरी बना दिया, उसका नाम था अन्वरुल हुडा, अन्वरुल हुडा वो व्यक्ती था जिसको वर्ड बैंक में ट्रेनिंग दिया था, पंदरे सोले साल, उसको भारत में भेजा गया, वो वर्ड बैंक में काम करता था, अमेरिका में, भारत में ये की brain washing हो चुकी थी, training भी वैसी हो गई थी, उसको लाके finance secretary में रख दिया, और सरकार ने कहा कि अब ये बातचीत करेगा, किसके साथ, trade negotiation में जाएगा, conference में जाएगा, तो जो समझवाला आदमी था, और जो देशभक्त था, उसको हटा कर, एक अमरीकी समझवाला आदमी, और जिसको देशभक्ती से कुछ लेना देना नहीं, वो भारत का जब secretary हो गया, finance में आ गया, और बड़ी post उसको मिल गई, तो उसने जाके तुरंट surrender कर दिया, तो इन्होंने ये जो सततर अठतर देशों को एकठा किया था, कि हम ये नहीं मानेंगे, फिर इन्होंने surrender कर दिया, और उन्होंने का कि हम सब मानेंगे, अब जैसे ही इन्होंने ये कहा कि हम सब मानेंगे, तो ये जो सततर देश एकठे हुए थे, इन्होंने भारत को गाली देना शुरू करें। गेट की संस्था जो बनी है, अब वो ये भी करेगी कि देशों के आंतरिक नीती नियम कानूनों को बदलवाएगी। और ये जब इन्होंने स्विकार कर लिया 1991 में, तब सरकार बदल गई। लेकिन सेक्रेटरी नहीं बदला। वो आप जानते हैं, आसानी से बदलते नहीं है सेक्रेटरी बदला। सरकार बदल गई, सरकार आगई नरसिम्मराओ की, वीपिसिंग की चली गई, बीच में चंदरशेकर की थी, वो भी चली गई, अब नई सरकार आगई। नई सरकार में सेक्रेटरी वही था, अन्वर उल्हुडा, तो नई सरकार का दिमाग भी उसने पलट लिया, और उसने समझा दिया कि अमरीका और यूरोप के साथ तो जाना ही पड़ेगा, अब जैसा वो कहते हैं मानना पड़ेगा, बगरा बगरा, तो अब सरकार जब तया भी मिरे पास है, यही वो ड्राफ्ट है, जिसको हम गेट करार कहते हैं, डंकल प्रस्ताव कहते हैं, यह इतना मोटा है, इसको मुझे पढ़ने में दस साल लग गया, यह ड्राफ्ट को पढ़ने है, कारण उसका क्या है मैं आपको अब ही बताऊंगा, इसका जो भाशा है, वो बहुत ही कलिष्ट है, सामन्य अंग्रेजी इसमें नहीं लिखी गई है, और ये वेस्ट की आदत है, मने ये जो पश्चमी देश है, वहाँ कुछ भी लिखा जाता है, तो सीधे नहीं लिखा जाता, गोल गोल जलेवी की तरह से गुमा गुमा के गुमा गुमा के लिखा आप कभी भारत की संसद का बनाया हुआ कोई कानून का ड्रास्ट कभी पढ़ा आपने, आप कभी भी ड्रास्ट पढ़ेंगे तो पहला वाक्य पढ़ना शुरू करिये और अंतिम पर जब आप पहुँचेंगे तो आप भूल जाएंगे पहले वाक्य में क्या है, दूसरे म क्या है, इतना गोल गोल जिल, तो हमने ये ब्रिटेन से उधार लिया हुआ है, पूरा का पूरा, सीधे कभी कोई बात नहीं कहना, गुमा गुमा के, गुमा गुमा के, गुमा गुमा के कहना, तो इसमें जितनी भी बाते हैं वो सब गुमा गुमा के कही है, तो उनका बैठेंगे थोड़ी अंग्रेजी आप जानते हैं तो दो-तीन दिन में ये पूरा ड्राफ पढ़नेंगे लेकिन जो लिखा है उसका मतलब क्या है क्या अर्थ निकलता है वो निकालने में हमें तो दस साल लग गया हो सकता है आप लोग पढ़ते तो शायद पांच एक साल में या साथ साल में निकाल लेते लेकि मुझे दस साल लग गया और दस साल क्यों लग गया क्योंकि इसमें ये जो प्रोवीजन्स है जो लिखा गया है वो उसके रेफरेंस बहुत है आप ऐसा समझ लो ये एक गेट करार को पढ़ने के लिए कम से कम 25-30,000 पन्ने पढ़ने पढ रेफरेंस इसमें बहुत है तो पूरा गेट करार पढ़ना हो तो ये और इसके नीचे 25,000 पन्ने और रख लो ये करीब साड़े 500 पन्ने हैं 576 पन्ने हैं तो रेफरेंस जब तक आप देखेंगे नहीं तब तक उसका अर्थ क्या है वो समझ में नहीं मानलो एक प्रोवीज उसमें लिख दिया according to the Vienna Convention कहीं लिख दिया अब आप धूंडो कि Vienna Convention क्या है उसकी conditions क्या है उसके rules क्या है उसके regulations क्या है इसमें ऐसे बहुत प्रोवीजन है जिसमें according to the Montreal Convention अब Montreal Convention की ट्रीटी निकालो फिर उसको पढ़ो तब आपको वो प्रोवीजन समझ में आएगा इसी मे इस तरह से लिखा हुआ है according to this convention, according to this treaty, according to that treaty तो ये treaties पढ़ने में ही conventions के rules regulation पढ़ने में ही 25,000 पढ़ने लगते है अब आप समझो जब ऐसी इस्थिती है इसकी exact ये इस्थिती है तो संसद में क्या हुआ होगा जहां बिलकुल नहीं पढ़ने वाले लोग हैं महां तो कोई पढ़े लिखे लोग हैं नहीं पढ़े लिखे से मतलब डिगरी होल्डर से नहीं है मेरा मतलब पढ़े लिखे से मतलब है जिनको पढ़ने लिखने का शौक है डिगरी कम हो सकती है बले वो हाई स्कूल पास हो लेकिन उसको शौक है कि हाँ वो पढ़ता है समझने की कोई पढ़ता लिखता नहीं है, हम तो खेर कम पढ़ लिखते हैं, हमसे भी कम पढ़ने लिखने का काम तो ये करते हैं, जो पारलेमेंट में बैठे हुआ है, उनको फुरसत भी नहीं है, यहां उदगाटन करो, वहां उदगाटन करो, कभी शौचाले का उदगाटन, कभी त्रें का उदघाटन करने राष्ट्रपती का काम गार्ड का हो गया हरी घंडी दिखाओ तो ट्रें चले आपके में कितना हासियास पद है और मुर्खता वाला है कभी प्राइम मिनिस्टर जा रहे हो उदघाटन करने तो आदे से आपने देखा था अतुल भाई ने आपको समझाया था कि सरकारी करमचारी साल में मुश्किल से दो सो दिन काम करते हैं, एक सो पैसर दिन छुट्टू में आउसतन, ये जो संसद है वो तो साल में 90 दिन काम करती है, इससे जादा काम ही नहीं करती संसद, सरकारी अधिकारी जरूर साल में 200 दिन क उसमें छुटी बुटी भी है, काम करने के गंटे भी उनके बहुत कम है, आज गंटे का काम चारी गंटे करते हैं, सरकारी करमचारियों की यह हालत है, संसद की हालत उससे भी गई भीती है, वो साल में 90 दिन से जादा कभी चलती नहीं है, और वो चलती भी है, तो उसमें हंग को लाज जूते हैं, तो संसद का अधिकांश समय तो वेस्ट होता है अभी पुराने जो speaker हुआ करते थे, जिनका नाम था संगमा, उन्होंने बता दिया था कि संसद में जब बात होती है, तो 65 से 70 प्रतिशत समय तो वेस्ट ही जाता है, वो एकट्टे हो गए चिलाना शुरू कर दिया, जैसे चौराहे पे चिलाते हैं जिंदाबाद, मुर्दाबाद संसद में भी वोई जिंदाबाद, मुर्दाबाद आपने देखा होगा बुरी हालत है हमारी, मुझे कई बार लगता है मचली बजार की हालत संसद से अच्छी है, जहां कम से कम बेचने वाला और खरीदने वाला एक दूसरे की सुनते तो हैं, यहां तो कोई किसी की नहीं सुनते तो ऐसी संसद में आप कल्पना करो कि यह पच्छीस हजार पन्ने रेफरेंसिज के और यह पास्टो 76 पन्ने गेट है, इस पे कोई बहस हो सकती है और वो बहस जब मैं बोलता हूँ कि इसको पढ़ने में दस्वाल लगता है तो ऐसी कोई बहस हो नहीं सकी है और जादा लोगों को समझ भी नहीं थी हमने तो एक अभियान चलाया था यह गेट करार की कॉपी नहीं थी MPs के पास, वो हमने हमारे परसनल जेब खर्चे से बना बना के दिया था लेकिन ज़्यादा तर MPs को कॉपी दिया तो उन्हें का अपने को समझता नहीं है अभि इसके लिए ट्यूटर लाओ जो हमको समझाए कि इस प्रोवीजन का मतलब क्या है तब हम बहस करें संसद में कुछ आट-दस सांसते जिनको यह समझ रहा था कि यह कुछ गड़बड है तो वो थोड़ा चिलाते विलाते थे लेकिन उनकी आवाज नकार खाने में तूती की आवाज थी ज्यादा को समझता नहीं था तो इस कारण से 15 दिसंबर 94 को यह साइन हो गया अब जब यह साइन हुआ तो माने क्या आपने इसकी सब शर्तें मान लिया कोई agreement जब साइन होता है तो सारी शर्तें आपने मान लिया जो कुछ उसमें लिखी है अब आप उसको लागू करिए तो अब अंतर राश्विय समझोते बहुत होते हैं तो उनी में से एक यह हो गया अब इसमें जो महत्यू की बात है जो आप सुनिए इसके पहले ही पन्ने पर लिखे होई है ओ लिखा हुआ है paragraph second no single element of the draft माने इस पूरे draft का कोई भी एक एक हिस्सा एक line या एक वाक्य या एक paragraph या एक provision तब तक सुईकार नहीं होगा जब तक की पूरा draft आप सुईकार नहीं करते no single element of the draft final act draft final act माने यह पूरा draft final act can be considered as agreed till the total package is agreed समझ गए इसका माने पूरा सुईकार करना है इसका अर्थ यह है कि अगर reject करिये तो पूरा करिये सुईकार करिये तो पूरा करिये either you take it in totality or you can reject it in totality इसमें से आप यह कहो कि थोड़ा मान ले थोड़ा छोड़ दे वैसा नहीं होता इसमें पूरा का पूरा मानना है पूरा का पूरा सुईकार करना अब यह सुईकार कर लिया हमारी सरकार ने अब इसमें implementation के लिए provisions दिये गए तो पहला ही chapter है इसमें जिसमें यह सारे provision है इसमें total chapter जो है यह भी CD करके लिखे गए हैं अगर उनकी संख्या में गिनके बताऊ हूं तो 28 chapters total अब यह जो 28 chapter है उसमें से एक को छोड़ कर एक chapter को छोड़ कर बाकी सब जो है किसी न किसी व्यापार से किसी न किसी उद्ध्योग से किसी न किसी सेवा के काम से समबन देथ हैं एक को छोड़ कर है, ये जो नियम है, ये जो कानून है इनको कैसे implement करना कैसे उनको समझना, कैसे उसमें से inference निकालना, conclusion कैसे करना वगरा वगरा ये इसमें है, एक chapter में वो first chapter है, बाकी सब chapter किसी न किसी आपके व्यापार से, नियम से वह व्यापार से, उद्ध्योग से, सेवाओं से सम्बन देत, अब जैसे मैं नाम सुना दूँ एक चेप्टर है जिसको कहा गया Trade in Goods, माने जितना भी सामान है उसके Trade से सम्बन देत, व्यापार से सम्बन देत, एक ऐसी चेप्टर है उसका नाम है Anti-Dumping, ऐसी एक चेप्टर है and clothing, फिर इसी तरह से trade related intellectual property rights वो एक chapter है, फिर trade related investment measure वो एक chapter है, ऐसे करके करीब इसमें 28 chapter है, अब वो 28 chapter में क्या-क्या लिखा हुआ है, वो आप अगर पूरा इसको पढ़ेंगे तो समझ में आएगा, लेकिन मैं पूरा बताऊंगा अभी तो इसमें करीब 15-20 दिन चाहिए, रोज का 6-7 गंटे हम बैठें, तो 15-20 दिन में ये पूरा बात हो सकती है, उतना टाइम आपके पास भी नहीं है, हम लोगों ने थोड़ा सा कोशिश किया, एक बेल गंटे में इसको समप करना, तो सब तो नहीं, लेकिन छोटी-छोटी कुछ जरूरी-जरूरी बात हैं, जो मुझे लगती है, वो मैं आपको पढ़ पढ़ के, और उसका अर्थ क्या है, वो सुनाता जाओंगा, अब मैं इसमें, आपको जो पहला चेप्टर है, जिसमें सारे रूल्स हैं, रेगुलेशन्स हैं, प्रोवीजन्स हैं, कैसे इसको इंप्लिमेंट करना है, वगरा वगरा, उसके जो नियम कानून काईदे हैं, उनमें से कुछ को पढ़ कर सुनाता हूँ, पहले चेप्टर में एक आर्टिकल नमबर 16 है, जो सबसे ज़्यादा important है, मेरे हिसाब से, और भी आर्टिकल्स हैं, इसमें टोटल आर्टिकल्स शाहिद 50 से ज़्यादा होंगे, लेकिन इसमें आर्टिकल नमबर 16 और 15, ये कुछ ज़्यादा जरूरी है, हर एक चेप्टर में ऐसे कुछ जरूरी जरूरी आर्टिकल है, जिनको मैंने मार्क करके रखा हुआ है, आर्टिकल नमबर 16 क्या कहता है, ये developing countries के लिए आर्टिकल है, पेज नमबर है, इसमें F26, पेज नमबर F26 और आर्टिकल नमबर 16, पेज नमबर भी कुछ इसी तरह से है, F26 है, F21 है, A1 है, A2 है, ऐसे करके पेज नमबर तो पेज नमबर F26, आर्टिकल नमबर 16 वो क्या कहता है, वो ये कहता है कि ये जितने developing countries हैं, भारत उसमें से एक है इंडोनेशिया, मलेशिया ये कह, दो केटेगरी हैं दुनिया में, आप जानते हैं, एक developed countries, एक developed में अमरीका आता है, यूरोप वगरा वगरा आता है, और developing में भारत इंडोनेशिया में तो इनके लिए ये कहा गया है कि आपको ये पूरा का पूरा agreement दस साल में सुईकार कर लेना है, ये है महतु की बात, माने क्या इसका, अर्थ क्या, उन्होंने तो लिख दिया है, अंग्रेजी में लिखा, मैं आपको सीधे हिंदी करके बता रहा हूँ क्योंकि टाइम कम तो 15 दिसंबर 2004, तो 15 दिसंबर 2004 के बाद आपको ये पूरा का पूरा मान लेना है, ये है इसका मतलब, माने इसकी जितनी शर्ते हैं, इसके जितने नियम हैं, जितने कानून हैं, वगरा वगरा, ये आपको 15 दिसंबर 2004 से मान लेना है, बाद में क्या हुआ था कि थोड़ा बहस बहस होई वहाँ पे, तो उनोंका अच्छा 15 दिन और बढ़ा लो, तो एक जनवरी कर दिया है, एक जनवरी 2005 से आपको यह पूरा का पूरा मान लेना है, यह है, आर्टिकल नमबर 16 जो मैंने कहा, चैप्टर नमबर 1, आर्टिकल नमबर 16, पेज नमबर F26, उसमें यह कहा गया है कि आप इसको मान लो, अब क्या मान लो, इसमें जितनी शर्तें हैं, जितने नियम हैं, जितने कानून हैं, वो सम मान लो आप, एक जनवरी 2005 से, अब इसमें परेशानी क्या है अपने देश में, कि अपने देश में पहले से नियम कानून बने हुए हैं, मैंने आप से का न, इंटर्नल जो ट्रेड är, देश के अंदर का जो व्यापर है, उसके तो नियम कानून बने हुए है पहले से. अब हम इसके हिसाब से माने जो बने हैं उनको हटाएं. जो नियम हमने बना रखे हैं उनको हटाएं और इसमें जो नियम बने हुए हैं उनको कानून बनाए ये है सारी exercise तो भारत में पिछले दस सालों से जितनी भी सरकारे आई है नरसिम वराओ की सरकार से लेकर और आज अटल बिहारी वाजपे की सरकार सब यही सरकारें करती रही है कि इसके कानूनों को लागू करने का काम मानने का काम थोड़ा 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 शुरू किया अब इसमें नियम कैसे है कानून कैसे है कुछ-कुछ उधारन से बताता हूँ मैंने इसमें फ्लैप लगाए थे पता नहीं सब निकल गए एक मैं चैप्टर ले लेता हूँ चैप्टर नमबर शाहिए 27 है जहां तक मुझे याद है चैप्टर नमबर 27 है उसको मैं आपके सामने बात करता हूँ यह जो 27 चैप्टर है और ऐसे यह 28 है फिर एक 26 है फिर एक 24 है ऐसे कुछ-कुछ है अब यह जो चैप्टर है अलग-अलग वो किसके है अब मैं एक पहले माफ करिए मैं आपको पहले सबसे जरूरी जो मुझे लगता है चैप्टर नमबर 12 पर बात करता हूँ यह एग्रिकल्चर का चैप्टर है चैप्टर नमबर 12 पेज नमबर L31 उसमें एक प्रुवीजन है वो जो बार बार मैं कहता हूँ न उसमें है डॉमेस्टिक सपोर्ट करके उसका टाइटिल है डॉमेस्टिक सपोर्ट डॉमेस्टिक सपोर्ट का माँने घरेलू मदद घरेलू मदद का माँने हमारे देश के किसान जो कुछ भी खेती में कर रहे हैं उनको मदद जो दी जाती है सरकार की तरफ से उसको domestic support कहते हैं किसान जो कुछ भी करते है अब क्या देती है सरकार मदद किसानों को वैसे तो कुछ मदद मदद देती नहीं पैदा हुआ, कपास पैदा हुआ, उन्होंने दाम तै कर दिया, भी दो हजार रुपई कुइंटल बिकेगा, चावल पैदा हुआ, तो उन्होंने दाम तै कर दिया, साड़े पांसो रुपई कुइंटल बिकेगा, गेहुं पैदा हुआ, तो उन्होंने तै कर दिया, कि मानलो 600 रुपई कुईंटल बिकेगा कुछ भी पैदा हुआ केती से दाम फिक्स हो गया ये एक तरह का सपोर्ट है कैसा सपोर्ट है ये ऐसा सपोर्ट है कि मानलो सरकार ने दाम ते कर दिया 2000 रुपई कुईंटल का पास का और बजार में भाव है 1500 रुपई कोईंटल कापास का तो ये जो 2000 रुपई कोईंटल कापास का भाव है तो ये तैय ये हो गया इसका अरथ है कि किसान से कपास जब खरीदा जाएगा तो 2000 रुपई कोईंटल के हिसाब से सरकार खरीदेगी भले वजार में 500 रुपई कोईटन बाउ है 1200 रुपई है या हजार रुपई है या हो सकता है जीरो हूँ फोकट मे हो कपास मिलती हो लेकिन सरकार खरी देगी 2000 रुपई कोईटन ये एक तरह का सपोर्ट है दूसरे तरह का सपोर्ट क्या होता है आपने सुना होगा subsidy है तो subsidy माने खाद कुछ कम कीमत का मिल रहा है बीज कुछ कम कीमत का मिल रहा वगरा वगरा तो वो domestic support वो होता है तो यह provision क्या कहता है यह provision जो है बहुत लंबा provision है करीब करीब आधे पनने का है मैं आपको तो वैसे ही उसको पढ़के सुनाता हूँ, फिर आप उसका ज़रा देखना जले भी कैसी है इसमें, थोड़ी भी अंग्रे जी अगर आप जानते हूँ. Equivalent commitment shall be undertaken in respect of all products where market price support is defined in annexure 5. अब देखिया आगया एक reference, annexure 5. अब annexure 5 इतना ही मोटा एक है, वो रखा है मेरे पास, वो में लाया नहीं आपको, क्योंकि डर लगेगा आपको इतना सब साथ में लाता है. अब एक ही वाक्य में देखिया आगया, equivalent commitment shall be undertaken in respect of all products where market price support as defined in annexure 5 exists, but for which calculation of this component of the AMS is not practicable. अब यह अगर इतना सा वाक्य आपको समझना है तो annexure 5 पढ़िये. अब annexure 5 में इसको थोड़ा explain किया हुआ है. AMS, aggregate measure for support, ऐसा करके AMS. अब AMS का मतलब सिधा सिधा सा ये है, ये तो जले भी गुमा गुमा के है, सिधा सा मतलब ये है, market के लिए fix कर दिया आपने. कि 2000 रुपए कुंटल का पास बिकेगा, 5.500 रुपए कुंटल गेहुं बिकेगा, ये इतने कुंटल, ये AMS होता है. करिए AMS को. माने आप सरकार की और से price fix करना बंद करिए. क्या होगा, market fix करेगा. आप मत करिए. मने सरकार ये जो कहती है, कि कपास इस साल 2000 रुपए कुंटल गेगा, तो ये सरकार तै नहीं करेगी, बाजार में तै होगा, कि कपास 2000 रुपए कुंटल गेगा, या 500 रुपए कुंटल गेगा. तो ये एक provision लगते ही, क्या होने वाला है, ये एक provision लगते ही होने वाला है, कि राज्य की सरकार हैं और केंदर की सरकार, ये जो गोशना करती है, मूल लिकी, ये बंद करनी पड़ेगी. हाँ, इसमें लास्ट में एक वाक्य में उन्होंने कहा है, कि आप phase wise कम करिए इसको, एक साथ नहीं कर सकते तो phase wise कर, ऐसे कैसे phase wise, एक साल कपास का बंद कर दीजे, अगले साल चावल का बंद कर दीजे, अगले साल इसका बंद कर दीजे, इसका बंद कर दीजे, इसका बंद L33 का market access करके अब वो क्या provision है? वो provision ये है कि आपके देश में और दुनिया के बहुत सारे दूसरे देशों में बाहर से जो सामानाता है खेती का, उस पे बहुत तरह की पाबंदी है बाहर से चावल जादा नहीं आ सकता गेहु जादा नहीं आ सकता, चीनी जादा नहीं आ सकती वगरा होगा, उस पे पाबंदी पाबंदी क्यों है? वो इसलिए है कि आपके देश का माल पहले बिखना चाहिए नहीं तो बाहर वाला सब आ गया तो सब वो ही बिखेगा, आपका तो बिखेगा हैं, जो आप डॉमेस्टिक सपोर्ट दे रहे हैं, वो विड्रो कर लीजे किसान को दूसरी तरफ क्या है? बाहर से आने वाले खेती के सामानों पर जो पाबंदी लगी हुई है, वो हटा लीजे माने बाहर से कोई भी सामान आने दीजे, गेहूं आने दीजे, चावल आने दीजे, चना आने दीजे, मतर आने दीजे, दूद आने दीजे, दही आने दीजे, शक्कर आने दीजे, पानी आने दीजे, मक्खन आने दीजे, जो कुछ भी खेती से पैदा होता है, मास, मास भी वहाँ इसी में माना जाता है, इंकलूड होता है, मास आने दीजे, वगरा वगरा, सब कुछ, जो भी, तो वो कॉमोडिटीज इसमें दिया है, करीब साड़े आठ सो, पौने नौ सो कॉमोडिटीज हैं, गेहूं, चावल, चना, दाल, मतर, घीब, दूद, मक्कन, रही, वगरा वगर ये कहता है, कि बाहर से जो खेती के सामना आते हैं, उनके लिए दरवाजा पूरा खोल देजे, अब क्या होगा, दोनों को मिला के देखे, आपने देश में किसानों को सपोर्ट प्राइस देना बन तिया, माने आपने ये कहा कि अब कॉटन का भाव, 2000 रुपई कुंटल नह को गिराएगा, अगर बाहर से कपास भर कर आ रहा है और जहाद चल गया है, इतनी अफवाही माजार में दाम को गिरा देती है, तो एक्शुल कपास आ गया तो क्या होगा, सोचिए, आपने सुना था, ये सक्टे बजारी चलती है, ये तो अफवाह पे चलती है ना, रियलि में लगे हुए है, कि किसी ने आपस में सक्टे बाजी में कर लिया, कि आने वाले पंदरे दिन में कपास का भाव क्या होगा, तो एक कहता दो हजार रुपई कुंटल, दूसरा कहता धाई हजार रुपई कुंटल, तो वो कहते है चल भाई, लग गई मेरी तेरी, तो दोनो की हो गई शर्त, अब दोनों ने अपने अपने इस तर पे अफवा फैलाना शुरू किया, तो जिसको दो हजार रुपई कुंटल भाव लाना है कपास का, वो क्या ख़बर पहलाएगा, वो ये ख़बर पहलाएगा कि आस्टेलिया का कपास, न्यूजिलेंड का कपास, सब लिंदिन कर लिया, दूसरी तरफ है, एक सटोरिया, वो क्या अफवा फैलाएगा, वो फैलाएगा कि वो जहाद चला तो था, लेकिन रास्ते में एक्सिडेंट हो गया, उसमें आगवाग लग गई, अब वो पहुचने वाला नहीं है, तो फिर कपास का भाव बढ़ गया, सटोरिया यही करते है, शेर बजार में भी यही होता है, तो यह जो सक्ता बजार है, यह जो शेर बजार है, वहाँ अगर आप कल्पना करो कि अफवा मात्र फैलाने से कपास का भाव चड़ता गिरता है, तो एक्शुल कपास अगर आ गया, तो क्या होगा, अभी तो आया एक ने खबर बना दिया कि एक जहाज लेके चल चुका है, दूसरे ने कह दिया कि नहीं, वो तो एक्सिडेंट हो गया, उसमें आग लग गयी, अब वो पहुंचेगा नहीं, तो आप घुम गए उतने में, अब ये एक्शुल कपास लदा हुआ जहाज आ जाएगा, 2000 एक के नहीं है, थिउरी उस तो वहाँ है न इमांड i के, दिमांड ज्यादा हो गई है, वो सौरी, निमांड कम हो गई है, सप्लाई पिला आ जादा हो गई है, तो अब तो भाव गिरना है, तो लास्ट इयर अगर कपास 2000 रुपई को उन तल बेचा, तो अगले साल हो सकता 2005 में 1000 रुपई को इंटल बिके 900 रुपई को इंटल बिके 1200 रुपई को इंटल तो मर गया किसान तो जिसने कपास लगाया था और ये तो एक कपास का हुआ मानलो गेहूं में यही हो गया चावल में यही हो गया चने में यही हो गया मतर में यही हो गया दूद में हो गया, कि डेनमार्क से दूद आ गया और आपके देश में दूद की उपलब्दता बहुत हो गई तो सप्लाई जादा हो गई, डिमांड कम हो गई, दूद का भाव गिर गया तो अब इसमें दो तरह के क्लास खड़े हो जाएंगे अपने ही देश में देखिये संघर्ष होगा कैसा संघर्ष होगा, एक क्लास वो होगा जिसके पास खाने पीने को बहुत कम है वो कहेगा आने दो ना, सस्ता आता है तो आने दो हमको तो मिलता है ना, बारे रुपए लीटर दूद हम नहीं पी सकते थे अब ये चार रुपए लीटर आ रहा है तो पी तो लेंगे कम से कम ठीक है, तो एक क्लास ये खड़ा हो गया और दूसरा कौन सा, वो मर गया, किसान, वो खड़ा हो गया कि मुझको तो भाव नहीं मिलता दूद का तो आपके ही देश के दो वर्व एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए अब देश में ही संघर शुरू हो गया और खेलने वाले अपना खेल खेल रहे हैं होगा कि नहीं होगा, आपको लोग बात करते हैं कि नहीं, चीन से सफ़ता माल आता आप काई को सोदेशी सोदेशी चिलाते हैं, हमको तो लेने दीजे ना, हमको तो ये मिलता ही नहीं था आप तक, दूद की हमने शकल नहीं देखी थी, 4 रूपए लीटर का दूद अगर आ जाता है, तो आप क्यों रोकते हैं उस दूद को आने दीजे, फ्री ट्रेड होने दीजे, लिबरलाईजेशन होने दीजे, गेट अगरीमेंट लागू होने दीजे, प्रशन सबसे बाद में करना, हां? हो सकता है आपके प्रशन का जवाब ही उसमें आजा, तो ये जो बात आ गई, अब कपास आ गया, कपास ने भाव गिरा दिया, भाव को सस्ता चाहिए क्योंकि मेरी purchasing capacity कम है तो उन्होंने क्या किया कि आपके देश में अपना एक supporter work खड़ा कर दिया एक बहुत बड़ा समर्थक work उनका आ गया माने आपके ही घर में आपका दुश्मन पैदा कर दिया उन्हों अब लड़िये आप उससे उसके तरकों को शांत करिए आदे से ज़्यादा इनरजी आपकी उसी में चली जाएगी और वो कपास ववास बेचके अपना धंदा करके यहां से निकल लेंगे आप लड़ते रहें आपस में अब एक कपास में यह होगा तो 840 आइटम हैं मैंने आपसे कहा तो यह मात्र दो प्रवीजन मैंने आपको अभी पढ़े हैं उसका असर समझ में आ रहा है एक असर तो यह होगा कि आपके देश के किसान को जब सपोर्ट प्राइस नहीं होगा तो उसको बाजार में भाव कम हुआ दूसरी तरफ बाहर से जो सस्ता सामन आ गया और बाहर से सस्ता क्यों आता वो भी समझ लीजे अमेरिका में इस समय किसानों को 380 प्रतिशत सबसिडी है डाइरेक्ट 380 से 400 प्रतिशत रहती है अमेरिका का जो बजट है ना उस बजट का 25 परसेंट सबसिडी में जाता है लगबग 20 से 25 परसेंट अब 400 अरब डॉलर की रकम आप जोड लें अगर रुपए में अगर आप उसको करें एक अरब में 100 करोड होता है तो 400 गुणा 100 करोड 40,000 करोड डॉलर अब 40,000 करोड डॉलर को रुपए में बदल लें 45 का गुणा कर लें 50 का कर लें मने इतने लाख करोड रुपए की सबसिडी अमेरिका के किसानों को मिलती है और उस वो सीधे उत्पादन पर मिलती है माने आपकी उत्पादन कीमत कुछ भी हो सरकार आपको कम कीमत पर बेचने के लिए प्रेरित करती है बाकी भरपाई सरकार कर देती है सरकार कहेगी जी आपका गेहूं पैदा हो मानलो कपास पैदा हो रहा 1000 रुपए को इंटल ऐसी कलपना अमरिका की सरकार कहेगी क्या आप दे दो 400 रुपए को इंटल में मार्केट में 600 रुपए को इंटल का जो गाटा है वो हमसे ले लुआ तो वो देते हैं डाइरेक्ट सबसिडी 400 परसेंट तक देते है तो उनकी इतनी ज़्यादा सबसिडी होने से माल सस्ता है उनका उत्पादन कीमत उनके आप कम नहीं अमेरिका में दूद के एक लीटर का जो कॉस्ट अप्रोडक्शन इस समय अमेरिका में है वो भारत से तीन गुना जादा है एक लीटर दूद पैदा करने में भारत में आठ साले आठ रुपए खर्च होता है अमरिका में इस समय 30-32 रुपए कर्च होता है लेकिन दूद पर 400% सबसिडी होने के कारण वो आपके दूद से सस्ता है डेनमार्क में भी एक लीटर दूद पैदा करने की जो कीमत है वो 1.500 रुपए से उपर है लेकिन सबसिडी जादा होने के कारण वो बहुत सस्ता है डेनमार्क दूद रुपए लीटर में है तो उन्होंने दे रखी है सबसिडी अब उनके सबसिडी पाया हुआ कोई भी खेती का माल आपके बजार में आएगा तो निश्चित रूप से आपके माल से सस्ता है सस्ता है तो उसकी डिमांड हो गई आपके माल की डिमांड खतम तो किसान तो मर गया बिचार अब क्या होगा इसका दुश्प्रभाव इसका ये होगा कि माल लो एक साल कपास का भाव गिरा अगले साल दूद का गिरा अगले साल किसी और चीज का गिरा फिर किसी और चीज़ का गिरा तो भाव गिरते गिरते किसान फिर क्या करेगा कहेगा खेती तो गाटे का सोदा वैसे भी कोई फाइदा जाला नहीं है इस समय खेती में लेकिन और भाव गिरेगा तो कहेगा ये तो बेकार है तो चलो खेती बंद करो बेचो खेत खेत बेचो तो इसी में अगला प्रोवीजन है फिर यह बहुत systematic है पूरा next प्रोवीजन क्या है कि कोई भी विदेशी कमपनी आती है page number L35 पर contracting parties के रूप में लिखा हुआ कोई भी विदेशी कमपनी आये उसको खेत खरीदने की छूट दो अब तक यह नहीं है हमारे देश में अब तक विदेशी कमपनी आती है तो लीज भी इस पर जमीन तो ले सकती है खरीद नहीं सकती, मिलकियत उसकी नहीं हो सकती लेकिन गेट करार की शर्त है कि आप ऐसा करो तो हमारी सरकार अब वो भी मान लेगी 2005 में तो आपने जब यह परमिशन दे दिया कि वो जमीन खरीद ले हैं और इधर आपने परिस्थती बना दी कि किसान जमीन बेचना शुरू कर दे हैं तो अंतिम पनिनाम क्या? अंतिम पनिनाम ये कि अगर मान लीजे किसान हैं एक आत करोड किसानों ने जमीन बेच दिया चार-पास साल में वो जमीन विदेशी कमपनियों के हाथ में गई अब वो बनाएंगे बड़े-बड़े फार्म पचास हजार एकड़का एक लाख एकड़का दो लाख कि वैसे ही फार्म है अमेरिका और यूरोप में छोटे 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 फार्म है तो दस हजार एकड़के पंदर हजार एकड़के यहां तो दस भीगे की बात होती है पंदर भीगे की बात होती है वहाँ एक लाख एकड़की बात होती है एक-एक किसान के पास एक लाख एकड होना कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि किसान बहुत कम है अमेरिका में टोटल पॉपुलेशन अमेरिका का जितना है उसमें मात्र डेल से दो करोड ही किसान है पूरी जमीन उनी के हाथ में है हाँ 4% लगब और वो कॉर्पुरेशन के रूप में भी है तो अब उन्होंने ये देखिए तीन प्रोवीजन लाए आपके देश में एक तो ये कि बाहर से आने वाले माल पर पाबंदी हटाओ दूसरा प्रोवीजन ये लाया कि आप डॉमेस्टिक सपोर्ट बन करो तीसरा लाया कि आप भारत में किसी भी विदेशी कमपनी को जमीन खरीदने की परमिशन दो इन तीनों का दुश परिणाम क्या हुआ दस साल में भारत की सारी खेती विदेशी कमपनीों के हाथ में गई अब क्या होगा आपके जितने मालिक हैं खेत के वो उनके यां मजदूरी करने पहुँच गए तो अंतिम परिनाम ये निकला कि आज तक जो व्यक्ति खेत का मालिक था वो कल किसी विदेशी कमपनी में मजदूर हो गया वो आपको थोड़ा ये कहेंगे अच्छा जी हम तो सेवा ग्राम की जमीन ले रहे हैं मान लो दस हजार एकड़ ये ले रहे हैं ले लिया उन्होंने अब ये सब चिलाएंगे ये मजदूर विकार वो कहेंगे ठीक है नौकरी देढ़ेंगे सब को आजओ तो आप लाइन लगा के खड़े हो गए उनके आँ आज खेत के आप मालिक थे कल उनके आप नौकर बनके खड़े हो गए तो रिष्टा बदल गया ना आपका जब तक आप मालिक थे तब तक आपकी हैसियत है इज़त है सम्मान है समाज में आपकी प्रतिष्ठा है अब तो आप किसी कमपनी के नौकर हो गए यही हो रहा है हिंदुस्तान में पिछले दस साल से कोई विदेशी कमपनी आती है कहीं की जमीन खरीपती है वो जमीन जिन लोगों की होती है उनको वाइदा करती है कि हम तुमको नौकर बना लेंगे हमारे देश के आदिवासी बनवासी या हमारे देश के किसान जमीन बेचते हैं फिर उसी कमपनी में जाके नौकरी करते हैं लेकिन नौकरी टेंपरेरी है पर्मानिंट कभी नहीं करते वो किसी को आज चाहें आज निकाल दें कल चाहें कल निकाल दें यूनियन आप बना नहीं सकते हैं, अपने हेतों की डिमांड आप कर नहीं सकते, मल्टिनेशनल कमपनी में काम करने वाला चाहे एग्जेक्यूटिव ओफीसर हो या साधरन खलासी, दोनों के सिर पे तलवार हर दिन सवेरे लटकती रहती है, कि मालिक ने बुला के कहीं नोटिस दे दिया कि कल से क काम पर नहीं आना, तो नहीं आना, बात कतम हो गई, अब आप ना कहीं आदालत में जा सकते ना, सुप्रिम कोर्ट में ना, हाई कोर्ट, अब आप सोचें कि ये तीन छोटे से प्रोवीजन मैंने पढ़कर सुनाए हैं, खेती के, ऐसे इसमें 57 प्रोवीजन है, एग्रिमें रहते रहते हैं, ट्रिप्स, ट्रेड रिलेटेड इंटेलेक्ट्वल प्रॉपर्टी राइट्स, ये जो पेटेंट वेटेंट का जगड़ा है ना, इसके बारे में, जो चैप्टर है, उसके बारे में मैं आप से कुछ बात करता हूँ, अच्छा ये इतना सा मैंने बोला, अब इसमें प्रशनों तो पूछ लो, ताकि ये क्लियर होता जाए, हैं, 2005 के बाद, अभी भी वैसे, लीज पे लेने का अधिकार तो अभी भी है, और छोटे मोटे इस तर पे तो खरीदना शुरू किया ही है, कुछ-कुछ राजी सरकारों ने उनको पर्मिशन देना भी श हाँ, मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ, वो खतम हो गया है, 2005 से वो पूलिकल निश्प्रभावी होगा, क्योंकि वो सीलिंग एक्ट हटाने के लिए, हटाने के बादी ये प्रोवीदल लागू होगा, तो सीलिंग एक्ट में चेंज किया जाएगा, और वो चें करने जा रही है, शायद ये सेशन में नहीं, तो नेक्स सेशन में पारित हो जाएगा, तो वो जो पारित होगा, एक्ट वो ये ही है, जिसको मैंने आपको पढ़के सुना है, हाँ, अभी ये प्रशन पर मैं थोड़ा अंत में आऊंगा, कि ये अमेरिका पे लागू होगा क इसके अलावा ये पूछिए, ये जो पटिकुलर चैप्टर मैंने बोला आपको खेती वाला, वो ऐसे अफोर्ड करते हैं, वो आप उस दिन थी नहीं, जिस दिन पूजी वाला खेल हुआ था यहाँ, वो पूजी जो उनके यहां बनती है, वो कैसे बनती है, वो आपने थो प्रडक्शन हुआ, फिर और प्रॉफिट आया, फिर और इन्वेस्ट किया और प्रडक्शन, इस तरह से पूजी बनती ही चली जाती है, एक, दूसरा सक्टा बजार में बहुत होती है, मैंने आप से कहा, ये तेजड़, ये मंदड़, ये बहुत बड़े, सबसे बड़ा स अमेरिका में ही है, निव यॉर्क में, और उसी के अधिन सारे दुनिया के सटा बजार काम करते हैं, तो उन्होंने सब सेंटर्स बनाए हुए है, तो वहां सक्टे में से कहते हैं, मैंने कहा, कि ना तो कहीं कपास है और न कहीं जहाज है, आपने समझ लिया ना, एक आदमी ने कहा कि कपास भरा जहाज चला है अमरीका से और भारत पहुचेगा पंदरे दिन में, अभी कहीं जहाज नहीं है, कहीं कपास नहीं है, रियालिटी में कुछ नहीं है, एक होक्स है, जूटा है पूरा, तो उसने बना, अब दूसरा कहता है जी वो तो बीच में जलके खतम हो अपसे ज़्यादा है और अमेरिका में तो आप जानते हैं सट्टा क्या क्या चीज में लगता है कल राश्रुपती मर जाएगा एक कहा नहीं परसो मरेगा लग गया सट्टा आपको मालूम है यह प्रेसिदेंट आज मरेगा एक नहीं लगा दियो वो कहा नहीं 24 घंटे बाद म मरेगा तो इतना जीएगा तो इतना ये तो इतना वो तो इतना तो ना तो राश्रुपती मरने जा रहा है और ना राश्रुपती मरा है घटना कहीं घटित नहीं हुई है लेकिन पूजी बन गई सट्टे में अभी ये सट्टा अमेरिका में बहुत होता है कि अगले एक हफ में टेररिस्ट अटेक हो जाएगा ये हुआ ना 2001 में World Trade Center पर ये 2001 का अटेक जो हुआ इसने अमरीका के 60 बजार को बहुत उपर पहुचा दिया है अभी हर दिन यही 60 लगता है 24 गंटे में एक और अटेक होने वाला है अलकाइदा का वो कहेगा नहीं नहीं चार दिन बाद हो जाएगा अलकाइदा का और आप जानते हैं अमरीका में इसको बाकाइदा सेंक्शन है ऑफिशियल सेंक्शन है सरकार इसमें इंवाल्व है अमेरिकन गवर्मेंट का पूरा का पूरा एक डिपार्टमेंट ये सट्टा खिलाता है और उसमें से टेक्स लेता रहता है आपने 60 बजार में कमाई की अब इतना टेक्स लेना देना है अफवा फैलती है फैल है दुनिया में और उन्ही अफवाहों पे अपना शेर बजार उपर नीचे होता रहता है रियलिटी में कहीं कुछ नहीं होता लेकिन आज शेर बजार अचानक बहुत चड़ गया और कल अचानक से बहुत गिर गया आपकी एकोनोमी में न तो कोई गिरावट आ गई एक बिन में न कोई बहुत उचाई आ गई लेकिन बजार इतना उपर नीचे चड़ता ये तो अफवाह पही चलता है ना आइरन ओर और मैं आपको exact price बता रहा हूँ ये बारत से आइरन ओर अमेरिका जा रहा है पंद्र पैसे किलो पंद्र पैसे किलो यहां से आइरन ओर जाता है और हिंदुस्तान में तीन चार जगे से जा रहा है यह तो जा रहा है, सबसे ज़्यादा गोवाँ से जा रहा है फिर ये बैलाडीला, ये 36 गड़ का जो इलाका ये 36 गड़ वाले बैठे हैं जापान जा रहा है, अमेरिका जा रहा है 15 पैसे किलो मैंने सब उनसे calculation करा लिया रहे पंद्रपैसे किलो जा रहा है उसी से हवाई जाज बन रहा है और एक हवाई जाज आ रहा है 400 करोड का या 600 करोड का 600 करोड का मान लो हवाई जाज का टोटल वेट निकाल लो आप 600 करोड से भाग दे लो उसका तो एक किलो लोहे की कीमत क्या पड़ती है आपका दिमाग काम नहीं करें हमसे लोहे का कच्छा माल ले लिया पंदर पैसे किलो में हमको हवाई जाज दे दिया 600 करोड का एक हवाई जाज मान लो 500 टन का हो और हिसाब जोड़ लो आप 500 टन 700 टन के आसपास होते हैं हवाई जाज कारगो है तो 1000 टन का इससे ज़्यादा ने तो आप मान लो 1000 टन का है 600 करोड का आपने खरीद लिया 600 टन मान लो तो 600 करोड में कैसे सब तो ज़्यादातर लोहे से ही बने है मैं ये कह रहा हूँ कि आप टोटल मान लो की ये लोहे से ही है मशीन है मशीन में मैक्सिमम तो लोही लगता है ना और क्या है अई ये पैंटन टैंक गिल लो हमने उनसे हमारी आर्मी के लिए टैंक इंपोर्ट किया ठीक है उसका गिल लो आप तो वो भी आपको पता चलेगा कि एक किलो हाँ हाँ मान लो एक करोर रुपए किलो का मान लो तो एक करोर रुपए में आपने किलो खरीदा और पंद्र पैसे किलो में बेचा पूजी बनी के नहीं बनी तो इस तरह से उनके पास सरपलस पूजी बनती है दुनी आके जितने भी गरीब देश हैं उनसे कच्चा माल हमेशा कोड़ी के भाव में खरीदना और उनको पक्का माल बहुत अधिक कीमत पे बेचना ये खेल वो खेल रहे हैं पिछले 2500-300 साल से इसी के लिए उन्होंने कॉलनाइजेशन वगेरा किया था सब जगे जाके और इस खेल में सबसे बड़ी भूमिका निवाता है एक्शेंज रेट तो आपका रूपया लगातार नीचे गिराना है डॉलर को लगातार उपर बढ़ाना है वो इसी खेल के लिए कि आपका रूपया जितना कम होगा एक्सपोर्ट आपका उतना चीप होगा उनका डॉलर जितना महंगा होगा इंपोर्ट आपका उतना ही कॉस्लियर होगा तो खरीदेंगे महेंगा और बेचेंगे सस्ता ये धन्बे में हम पड़े हैं इसी को export import कहते हैं और अरुन जैटली कह रहा है कि ये तो बहुत अच्छा धन्दा एक्सपोर्ट इंपोर्ट का और परसों उसने कह दिया कि जितना import बढ़ेगा देश का विकास और होने वाला है तो इस तरह से पूजी उनके पास आती है surplus एक तो अपने देश के लोगों से लिया हुआ tax दूसरा उनका किया हुआ export और export जो है बहुत अधिक कीमत पर अमेरिका से जो किया जा रहा है और import जो कर रहा है बहुत सस्ता उसमें से पूजी उनके पास बहुत अताहा है और पहले पूजी आती थी लूट करके भारत को लूट लिया अफरीका को लूट लिया इनको लूट लिया उनको लूट लिया तो लूटी हुई पूजी उनके पास है पहले से फिर यह पूजी और बन तो पूजी ही पूजी है उनके पास पैसा ही पैसा है अथा पैसा है अभी उनको समझ में नहीं आता क्या करें तो वो सबसिडी देते हैं ये करते हैं वो करते हैं तो वो सबसिडी इतना जादा इसलिए दे पाते हैं क्योंकि उनके पास कैपिटल प्लस होने के कारण ज्यादा सबसिडी देकर सस्ता माल वो बनाकर आपके देश में बेचें और आपकी सरकार domestic support भी खतम कर दे किसानों का और उपर से जमीन खरीदने की उनको permission दे दे सब खतम एक दूसरा इसी में एक provision है जो मैं भूल गया एगरी कल्चर बूल गया वो ही chapter है और उसका provision शाहिद next ही provision है वो provision ये हाँ L36 है न तो L37 है वो L37 ये कहता है कि आप में हाँ ये आ गया वो ये कहता है कि आप जो कुछ खाते पीते हैं उसका 8% import करिये जितना खाते पीते हैं जितना आपका domestic consumption है उसका कम से कम 8% import करिये minimum पहले साल में ऐसे समझे हम एक करोल टन गयूं खाते हैं तो 8 लाक टन विदेश से करी दे एक करोल टन चावल खाते हैं तो 8 लाक टन विदेश से करी दे एक करोल टन चीनी खाते हैं तो 8 लाक टन विदेश से करी दे हाँ जरूरत नहीं है हमें, हमारे याँ चीनी तो सर्पलस ही है इस समय, यहूं भी सर्पलस ही है आप जानते हैं, समुद्र में फेकना पड़ रहा है, चीनी को बरबाद करना पड़ रहा है, दूद भी अभी सर्पलस हो गया है, तो बहुत सारी चीज़ें सर्पलस हैं, जरूरत से पिर भी आप इंपोर्ट करिए, अब आपके पास पहले से सर्प्लस है, और इंपोर्ट करेंगे, तो भाव तो और गिरने वाला है, और आपको डॉमेस्टिक सपोर्ट नहीं है कुछ भी किसानों को, तो होने वाला ये है कि ये तीन चार प्रोवीजन खेती वाले चैप्टर क ये ही पूरे किसान का सत्यानाश्कर डालेंगे, दस साल में या पंद्रसाल फिर क्या होगा, किसान वही रह पाएगा जो बहुत पैसे वाला हो, या बहुत जमीन जिसके पास हो, छोटा किसान जो पाँच बीगे का है, दो बीगे का है, तीन बीगे का, उसके लिए खतम, औ domestic support से उनको कम रखा जाता है लेकिन ये सब भाव बढ़ना अभी भी बीज का भाव पपपया का बीज अभी मैंने पूछा सकतर हजार रुपर किलो तो आज है पपपया का बीज आज मार्केट में 70,000 रुपीज पर केजी है 2005 के बाद आप imagine करिये क्या होगा अभी तो ये है ज तो फिर क्या होगा जो अमीर किसान होगा वो तो कर लेगा महंगे से महंगा करीब साधरन गरीब किसान के तो बस खाने तो इसमें होगा क्या ये तीन ही प्रोवीजन की अगर हम चर्चा करें और कंक्लूड करें इस चप्टर को क्योंकि एक चप्टर में ज्यादा समय नहीं पिछले दस साल से जाता रहता हूँ, हमारी उनकी दोस्ती है, उनकी आश्रम में कभी-कभी जाता हूँ, उनकी आख किसान लिसान आते हैं, मजदूर आते हैं, तो एक बार मैं ऐसे ही उनकी आश्रम में बैठा हुआ था, तो एक तेलगू किसान आ गया, कुछ उससे बात करने तो मैंने भी उससे बात किया, थोड़ा थोड़ा तेल गूम मैं समझता हूँ, थोड़ा वो हिंदी समझता है, तो हमारी उनकी आपस में चर्चा शुरूई, तो मैंने का क्या करते हैं, तो करने लगा पहले तो खेती करते थे, अब जमीदार के खेत में मजदूरी करते हैं, मैंने पूछा वो कैसे हो गया, आप जब पहले खेती करते थे, माने खेत के मालिक थे, अब आप नौकर है किसी जमीदार के खेत में, ये कैसे हो गया, तो उसने बहुत सरल भाशा में पूरा समझा दिया, मुझे उसने का कि ये जब से यूरिया आ गया, हम सब मजदूर हो और ये जब से यूरिया डि-ए-पी सुपरफोस्वेट, मेरे समझ में नayा आया, मैंने फिर उसको पूछा इसका अर्थ क्या हुआ, उसने का जब से यूरिया डि-ए-पी सुपरफोस्वेट आ गया, हमारी खेती की लागत बढ़ गई, लागत बढ़ गई तो हमारे लिए खेती करना मुश्किल हो गया तो हमने सोचा कि खेत बेचो और किसी जमीदार के यहां मजदूरी करना शुरू कर दो मैंने पूछा पहले खेती कैसे करते थे तो उसने का जमीदार के खेत में हिस्सेदारी थी हमारी अब आप देखिए बात क्या हो रही है जमीदार के खेत में हिस्सेदारी थी हिस्सेदारी तो आप समझते ही है मेरे पास दजबी का खेत है मैंने किसी किसान से का कि भई तुम जो तो मेहनत करो जितना पैदा होगा पचास टका तुमारा पचास टका मेरा तो ये तो हो गई हिस्सेदारी, माने वो भी मालिक है, मैं भी मालिक हूँ, हम दोनों मालिक के हैं, ये अलग बात है, मैं थोड़े साफ सुतरे कपड़े पहनता हूँ, उसके कपड़े कुछ गंदे हैं, लेकिन हैसियत उसकी मेरे बरावर की है, वो मेरे खेत में हिस्सेदार ह तो पहले खेती होती है हिस्सेदारी की लेकिन जब ये यूरिया डियेपी सुपर फोस्वेट आगया तो कहता हम तो हिस्सेदारी से निकल गए क्योंकि कॉस्ट और प्रोडक्शन बढ़ गया हमारा हमको आमंदनी कम हो गई तो हमने सोचा आप नौकरी कर लेना अच्छा है तो हिस्सेदारी छोड़ दिया अब वो मजदूर हो गए तो पहले वो मालिक था अब आपके डियेपी सुपर फोस्वेट यूरिया ने उसको मजदूर बना दिया ये तो हो गया अभी 56 साल में अब जड़ा कल्पना करोगी ये गैट आ गया 2005 से अब क्या होगा थोड़ा सा यूरिया डियेपी सुपर फोस्वेट आया थोड़ा सा महंगा तो ये हालत हो गई कि करोलों किसान जो हिस्सेदार थे वो मजदूर हो गए अब ये पूरा गैट करार अगर आ गया तो यहां तो मजदूर ही मजदूर हैं उनके मालिक और अभी क्या है कि आप हिंदूस्तानी कोई किसान के मिलकियत के खेत में मजदूर ही करते हैं फिर आप उनका भी मालिक अमेरिका में बैठा है उसके मजदूर हो गए यही तो वह अमरीका वाले यहां के खेती नहीं कराएंगे वो अपना एक कॉंट्रटर बनाएंगे या सब कॉंट्रेक्टर बनाएंगे वो उनके लिए खेती करेगा तो आप गुलामों के गुलाम हों गए हैसिए अब तो और नीचे आगई És तो वही हो गया ना तो हम लड़ते थे कि बई जमीदारी नहीं होनी चाहिए अब ये तो जमीदारी से भी बड़ी जमीदारी आ गई है हाँ अभी भी इसमें इसमें हाँ वो इसी के लिए हाँ ये जो वेसलेंड डवलप्मेंट प्रोग्रेम चल रहा है ये कि महराजा साब आने वाले हैं तैयारी करो क्योंकि आपकी जमीन उनको चाहिए तो वेसलेंड तो वो खरी देंगे नहीं पहले इसको डवलप्म करो फिर आपकी तो हैसियत है नहीं जमीन को रोके रहने की दे दो उनको डवलप्म करके तो Waste Land Development Projects जितने चल रहे हैं और World Bank के Donation से ये जो जगे-जगे तालाब बनाने के काम चल रहे हैं वो तो इसी के लिए चल रहे हैं अभी हमारे देश में आपने देखा है ना एक पानी बचाने का Water Harvesting का बड़ा अभियान चल रहा है जिसमें अन्ना हजारी जी का नाम आया ऐसे और भी लोग है राजिंदर सिंग, राणा हैं, अन्ना हजारे हैं वगरा वगरा लेकिन इसके पीछे का जरह सच आप समझेए तो आखें खुल जाएंगे आपकी, सच यह है कि भारत सरकार उसके लिए फंड्स दे रही है, ठीक है, कापार्ट नाम की एक एगेंसी फंड्स दे रही है कि गाउं गाउं तालाब बनाओ, गुजरात में बने हैं, यह साड़े सरकार को फंड्स दिये हैं, वर्ड बैंक ने, कि आप हर एक जमीन के नजदीक तालाबों की व्यवस्था करो, तो सरकार वर्ड बैंक से पैसा लेके तालाब खोद रही है, जगे-जगे तालाब बना रही है, आपको लग रहा है, देश का विकास हो रहा है, 2005 के बाद यह ग सरकारी पैसा लेकर NGO बनाकर काम कर रहे हैं, या विदेशी पैसा लेकर NGO बनाकर काम कर रहे हैं, वह ultimately दो साल के बाद आपको लगेगा कि दो देश के तो सबसे बड़े दुश्मन यही, जिनको मेकसे से पुरुशकार मिल रहा है, जिनको ये पुरुश्चार ये, तो राजस चल रही है वो ज़रा समझे, पॉलिटेक्स ये चल रह, हैं, नहीं इवो धस गया, नहीं ड़स गया, वो महत्तु की बात नहीं, महत्तु की बात यह है, पैसा आया वर्ड बैंक से भारत सरकार किये के एजनसी कपार्ट को, कपार्ट से आप ने लिया, ठीक है, और आप में बन के में वो सब खरीद लिये तो महनत आपने की, तालाव आपने बनाए जमीने आपकी थी, चले गए उनके हाथ में नहीं नहीं बेचना तो मजबूरी हो जाएगी ना, मजबूरी ऐसी ही कि जैसे महनत समझाया कि मानलो मैं खेती करता हूँ, ऐसे कल पना करो दस भी का खेत है, मेरे पास दो तालाव है अब मैं जो कुछ भी पैदा कर रहा हूँ, बजार में उसका भाव गिर गया, ठीक है मैं एक साल बेचा, दो साल बेचा लोन लेके किया, अगले साल लोन लिया लोन बढ़ता गया, एक दिन बैंक आएगी पूरे खेत को ले लेगी और वो निलामी कर देगी निलामी में गया आपके हाथ से या आप ही खुद बेच देंगे बैंक का करजा देने के लिए कि भाई अब मैं नहीं कर सकता तो बेचो और बैंक का करजा पटाओ, तो परिस्थिती बना दी उन्होंने कि आप बेची ही दें उसको, वो ये नहीं कहेंगे आप बेचो, वो परिस्थिती ऐसी बनाएंगे कि आप सर्वाईवी नहीं कर सकें उसको जी, क्या EMR हाँ, वो मैं आ रहा हूँ नेक्स शेप्टर पर आ रहा हूँ, अभी खेती वाला में क्लोज करना चाहता हूँ, इसमें कोई और सवाल हो तो पूछो हाँ हर साल का जो टोटल डॉमेस्टिक कंजम्शन है, उसका पॉइंट फाइब परसेंट बढ़ता जाएगा जैसे ऐसे समज़िए, पहले साल आट लाक टन किया अब आपका कंजम्शन एक करोल टन का है, तो उसका पॉइंट फाइब परसेंट निकाल लो अगले साल फिर उपना करना है फिर उसके अगले साल और पाइब फाइब परसें निकाल लो, तो मैंने ये कैलकुलेट किया करीब बारे 14-15 साल में आपके बाजार में आप कुछ पैदा न करें सब कुछ वहां से आए ऐसी इस्थिती बन जाएगी आप सिर्फ कंज्यूम करिए प्रोडक्शन मत करिए नहीं अपने फेवर का प्रोवीजन है वो मैं बताता हूँ एक प्रोवीजन इसमें ऐसा था कि ये जो प्रोवीजन मैंने सुना है इन पर आप developing countries की और से कोई group बना के developed countries के साथ negotiate कर सकते थे negotiation क्या कर सकते थे इतना कि अच्छा ये 8% है इसको 6% कर दो ये नहीं कर सकते कि इसको हटा दो इसमें से मैंने पहले ही वो बाग की पढ़के सुना दिया तुमको कि ये पूरा agreement या तो स्वीकार करिये या तो totally reject करिये इसमें ये नहीं कर सकते कि भाई 8% आपने जवरजस्ती है हमारे उपर आज जा देती है आप ऐसा करो 6% कर दो ये import वाला या 4% कर दो या 2% कर दो ये नहीं है आप वो तो बैब बाद में बता हूँगा अभी तो मैं एगरी कल्चर के बारे में बात कर रहा उत्पादन पर हाँ उनकी जो लागत आती है उसका 400% आप कम करके दे दो सरकार को सरकार आपको भरपाई कर देगी हाँ वो तो पूरा ही वो करते है अमेरिका में तो टोटल ही हो हाँ वो तो अमेरिका में तो इतना डॉलर छपता है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते डेफिसिट फिलेंसिंग का मतलब यही होता है का पाहिमाल हो गया, कंगाल हो गया, दिवालिया हो हाँ फिर भी ज़्यादा है तो उन्होंने किया हुआ है, वो मेकनिजम बनाया है उसका कि डॉलर भयंकर प्रिंट करने के बावजूर डॉलर का रेट नहीं गिरना उसके लिए मेकनिजम बना रखे हैं वो जो पहले दिन का व्याख्यान था वो यही बत बताने के लिए था अब वो मेकनिजम में हम फ़ज गए हैं कि हमारे डवलप्मेंट हो जाएगा हम भी उनके साथ लगे हैं तो डवलप्मेंट तो उनका हो रहा है हमसे तो वो चूस चूस के सब ले जा रहे है जी एक मिनिट इसमें थोड़ा तो इसमें वो है देखिए देखिए मैं आपको एक सीधी सी बात बताता हूँ एक दरश्टी की बात बताता हूँ कहीं भी सरकार की तरफ से अगर कोई प्रोजेक्ट आया है कोई NGO किसी प्रोजेक्ट को लेके आया है NGO की मेरी परिभाशा जो है जो समाज से कुछ लेके काम नहीं करते सरकारी फंड पे जो काम करते है या विदेशी फंड पे जो काम करते है अगर कोई भी एक प्रोजेक्ट कोई एंजियो लेके आया है या सरकारी पैसे से चलाया गया है आप जान लेना वो सारा का सारा गेट करार की तैयारी के लिए ही है इस देश वनवशदी का इन्होंने कहा वनवशदी आप लगाईए इसके लिए भारत सरकार की कापाट एजनसी बड़े पैमाने पर लोन दे रही है लेकिन वो वनवशदीयों पर दो तीन साल के बाद कंट्रोल उनका है जो जमीन खरीद ले प्लेंट आपने लगाए महनत आपने की प्लेंट आपने बड़े किये खरीद लिया उन्होंने पूरा का पूरा अब देखिए इसमें NGO एक दूसरे तरह के भी हो सकते हैं एक ऐसे NGO जो लोगों से पैसा लेकर लोगों के काम में लगे हैं जिनको सरकार से पैसा नहीं लेना है विदेशी संस्थाओं से पैसा नहीं लेना उनके उपर आप एक बार जरूर श्रद्धा कर सकते हैं विश्वास कर सकते हैं लेकिन सरकारी पैसा कहीं भी किसी एजेंसी से लेकर अगर कोई काम कर रहा है एक बार तो जरूर आप उसको शक्की नजर से देखना और आपको दिखाई दे जाएगा क्या हो रहा है राजेंदर सिंग राणा को रोमन मैकसे से अवार्ड मिला फिर पूरे देश में उसकी यात्रा चला ही जा रही है जलियात्रा हो रही है उस जलियात्रा किस लिए हो रही है कि आप तालाब बनाते जाओ दो-तीन साल के बाद यह जमीन जाने वाली है उनके पास उनको तालाब चाहिए क्योंकि खेती उनको करनी है और बड़े पैमाने पर करनी है तो आप तो ये कहो कि हम तो बहुत बड़ा काम करने निकल पड़े और आप तो बन गए उनके एजेंट आजा आप एक बात ध्यान दे ना जो भी व्यक्ति समाज सेवा का काम अपनी हिम्मत और ताकत से करेगा अपने समाज के पैसे की ताकत से करेगा उसको कभी मैकसे से अवार्ड नहीं मिलेगा ये पिछले पचास साल में मैं आपको पूरी लिस्ट बता सकता हूँ लेकिन जिसने भी विदेशी पैसे पर काम किया, सरकारी पैसे पर काम किया उसको मैकसे से भी मिलेगा और आपको नोबल प्राइस भी मिल जाएगा, सब मिल जाएगा क्योंकि उनको रिकगनीशन उसी का कराना है, जिससे काम करवाना है आम ये राजकोट जाते हैं बेल जी भाई के परिचित एक सजजन है वो नीम का प्रेड़ लगाने का काम करते है उनको कभी महकसे से अवर्ड नहीं मिलेगा वो क्या नाम है उन भाई का जो नीम का प्रेड़ लगाते हैं राम जी भाई तो एक दिन बता रहे थे कि कितने कितने one उन्होंने बना दिये हम मुझे लगा कि इस आदमी ने तो इतना बड़ा काम किया चिले दम कि उसको कभी मैकसेस अवार्ड नहीं मिलेगा क्यों नहीं मिलेगा क्योंकि वो अपनी ताकत से अपने लोगों की मदद से कुछ कर रहा है अगर वही काम वो कपाट की मदद से करता वर्ड बेंग के प्रोजेक्ट पर करता दो रोमन मैक्से से अवार्ड मिल गए होते हैं अब तक ये जो अवार्ड की पॉलिटिक्स है ये भी इसके साथ एक हिस्सा है तो आप कई बार जो है न अब इसमें से एक बात निकलाएगी आगई चर्चा में हमारे मन में हमेशा आता है न किन संगठनों से सहयोग करें किन के साथ नहीं करें किन के साथ करें किन के साथ नहीं करें कारिकरता हों कि मन में हमेशा चलता रहता है कई बार अच्छा अच्छा काम होता हुआ दिखता है, तो आप कोगे यह तो बहुत अच्छा काम कर रहा हम नहीं कर सकते, चलो हम इसके साथ मदद करें, तो आप ऐसे संगठनों के साथ कभी भी काम नहीं करना, जो सरकारी पैसे पर और विदेशी पैसे पर काम करते है नहीं तो आप भी उसी लपेटे में आ जाएंगे कल को क्या होगा उनकी आदत है कुछ लोगों को खड़ा करना उनकी मदद से काम करा लेना फिर उनको निकाल बाहर फैकना यह काम उन्होंने राजा राम मोहन रॉय से तब कराया था यही काम अब राजन सिंग राना से करा रहा और यह जो इस तरह के लोग हैं जो सरकारी फंड्स पे काम करेंगे और विदेशी पैसे से काम करेंगे वो वो प्रशन उठाएंगे जो विदेशी प्रभाव के नहीं होंगे अब ध्यान दीजे राजेंदर सिंग राणा कभी स्वदेशी की बात नहीं करेगा कभी नहीं करेगा आप उससे कहो कि गाउं में बना हुआ दातुन इस्तेमाल करने के लिए भी तो एक अवियान चलाओ तो वो कहेगा यह तो छोटी बात है सरकार से दो करोड रुपए लेके तालाब बनाओ यह बड़ी बात है ठीक है? तो गाउं के लोग अपने पैरों पे खड़े हो जाएं ऐसा कोई अभ्यान वो नहीं चलाएंगे उनके सारे अभ्यान जो चलेंगे वो ऐसे होंगे जो गाउं के लोगों को परावलं भी बनाते जाएं या तो सरकार के उपर या विदेशी संस्थाएं जो लोन देती हैं उनके उपर अब इसमें मैं सिर्फ इतने ही कहना चाहता हूँ कि व्यक्तिगत प्रशन नहीं है ये राजिंदर सिंग राणा तो एक प्रतीक है मैंने बोल दिया आपको क्योंकि आप अकसर ऐसे चपेटे में फस जाते हैं हमारे कारिकरता चले जाते हैं कहते हैं मीटिंग कराओ उसकी, पेंपलिट बांटो उसके, पोस्टर लगाओ उसके, बड़ा आदमी है, मैकसर से अवर्ड मिल गया तो इतनी बड़ी बात कर रहा है समझ के करिए समझ के करिए, कल को आपको धोखा ना हो जाए क्योंकि ये सब चीज़ें जो चल रही है ना वो एक कैलकुलेशन से चल रही है एटरेंडम कहीं कुछ भारत में शुरू नहीं होता, कम से कम विदेशी मदद से तो कहीं कुछ नहीं शुरू होता तो ये वेस्टलेंड डवलप्मेंट प्रोजेक्ट चल रहा है, वाटर हर्वेस्टिंग के प्रोजेक्ट चल रहा है या ये प्रोजेक्ट चल रहा है, या वो प्रोजेक्ट चल रहा है जो दो-तीन साल के बाद आपके यहां बड़े पैमाने पर आने जा रहे हैं और वो क्या करते हैं? धरमपाल जी ने कल कहा था आपने ध्यान दिया कि नहीं वो कुछ भी काम करते हैं उसकी तैयारी पचास साल पहले कर लेते हैं 50 साल पहले वो तैयारी कर लेते है गेट के माध्यम से ये भारत में उन्हें कराना है इसकी तैयारी उन्होंने 1952 रेपन में शुरू कर दी है हाँ, हाँ, आप कुछ कहे मैं उसके बारे में नहीं कह सकता क्योंकि मुझे जानकारी नहीं लेकिन राजंदर सिंग राना के बारे में मुझे पक्की जानकारी है उन्होंने करोड़ों रुपए विदेशी फंड लेके ये तालाब बनाने का काम शुरू किया और उसी फंड से अब यात्रा हैं उन्होंने निकालना शुरू किया और वो यात्राओं को अब सरकार ने स्पॉंसर करना शुरू कर दिया करनाटक में उनकी यात्रा सरकार निकालती है गुजरात में उनकी यात्रा सरकार निकालती है वगेरा वगेरा तो उनके बारे में चुँंकि ने पास पक्की जानकरी हूँ और मेरे पास ये भी जानकरी है कि उनको कहां से किस देश से कितना पैसा कब आता है और उसका कारण है कि मैं 1989 से उनको जानता हूँ राजंदर सिंग राणा को तो ये एक बात आगई इसलिए राजंदर सिंग राणा जैसे हिंदुस्तान में हजारों लोग हैं, वो तो एक नहीं है, हिंदुस्तान में इस समय हैं, अठारे हजार से जादा संस्थाएं हैं, जो फॉरिन फंड्स लेके इसी तरह के काम में लगी हुई हैं, जिनको NGO's कहा ज हाँ, मैं आता हूँ, क्रशी पर बात करो अभी, ये खतम हो जाते हैं, हाँ हाँ, अब किसानों को समझाना चाते हैं, तो तीन कैसेट मैंने इस पर पहले से बना रखी हैं, खेती और किसानों को गुलाम बनाने की साजिश उसका नाम है, तीन गंटे का पूरा व्याख्यान है, खेती से गैट का क्या संबंद हैं और खेती पर क्या आसर, ये ही विश है उसमें तीन गंटे का लिया है, अब आप इतना ही करिए, महरवानी करके कि वो तीन कैसे, जितने ज़्यादा किसानों को सुनवा सकते हैं, सुनवा दीजे, क्योंकि अभी क्या होगा, अचानक से जब आफ़त आ जाएगी, तो रास्ता ढूनते भी नहीं मिलता, लेकिन आफ वो कपास लेके जाएंगे, भाव नहीं मिलेगा, बेलगाडी लेके वापस आएंगे, या ओने पौने भाव पर बेचेंगे, वो माल लेके जाएंगे, भाव नहीं मिलेगा, ओने पौने भाव पर बेचेंगे, व्यापारी भी उनकी लूट में लग जाएंगे, क्योंकि व minimum support price 600 रुपई, 600 रुपई कुंटल था, व्यापारियों ने लिया, क्योंकि किसानों को ये मालूम था, कि market में चावल जादा आया हुआ है, तो थोड़ा सा चावल जादा आ गया, तो ये हालत है कि 600 रुपई कुंटल वाला, 500 रुपई कुंटल बेचना पड़ा, तो आप जब get करार complete आ जाएगा, तो आप सोचो 50 रुपई कुंटल भी बेचना पड़ सकता है, और कोई उसके लिए धनी धोरी नहीं होगा, फिर क्या होगा, फिर होगा ये मैं आपको एक उसका गंदा सुरूप भी समझाता हूँ, फिर क्या होगा, जब ये विपत्ती आपत्ती आएगी, तो ये राजनेतिक पार्टियां फिर राजनीत करना शुरू करेंगी, ये देखो ये जिम्मेदार है, इसने गेट करार लागू किया था, कोई कहेंगा, नहीं नहीं देखो, इसने साइन किया था, ये सब ऐसे कुत्ते बिल्ली की तरह से लड़ना शुरू करेंगे, उसमें डाइवर्जन ही होगा, आपको रास्ता कुछ नहीं देखेगा, फिर एक पारिटी कहेंगी, अच्छा जी हमको वोट दे दो, हम आएंगे और इसको हटाएंगे, ठीक है, अब वो आएंगे, उससे भी ज़्यादा खतरना कुछ ला सकते, क्योंकि हटाने की दम अगर होती, तो अभी ही नहीं विरोध करते उसका, बीजेपी ने क्या किया था, यही तो कहा था कि हमको चुनके दो, हम सुदेशी लाएंगे, यह करेंगे, गेट करार को हटाएंगे, अभी लाए हैं तो उससे और ज़्यादा खतरना कृती से, उसको लागू कर दिया, कल को कम्यूनिस्ट आएंगे, वो इससे भी ज़्यादा खराब कर सकते हैं, तो यह राजनेतिक पार्टियों का तो दम अगर होता, तो पहली करते ना, उनका दम तो हो गया है, खतम, अगर दम होता, तो पार्लेमेंट ही इसको रिजेक्ट करता, अब जिसके उपर यह आफ़त आने वाली है, उसको जानकर ही नहीं है, कि यह हो जाए, उसको इतना जरूर होगा दो साल के बाद, कि अचानक से भाव बहुत गिरेंगे, तो वो परेशान तो होगा, कि भाव नहीं मिल रहा है, लेकिन यह कैसे गिर गिर गिरा है भाव, यह उसको बताने वाला कोई नहीं है, हाँ, यह बात ठीक है, इसके लिए हम जरूर कोशिश करेंगे, कि अभी कोई बीच के बारे में कोई पुस्तक बन जा, या कोई पेंपलेट बन जा, जिससे किसानों को माईती हो, लेकिन अभी तो मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ, कि जितना हमारे पास है, उतना तो पहुँचे लोगों के पास पहले, हमारे पास अभी इतना तो है ही, खेती, किसानों के बारे में, हमारे पास काफी कुछ है, get का material, trips के बारे में काफी कुछ है, medicine के बारे में काफी कुछ है, जिस पर मैं अभी थोड़ी दिर में आने वाला हूँ, तो जितना है उतना ही जल्दी से जल्दी पहुँचा ही है, वो जो सुनील आगी वाल कल कह रहे थे न, वो यही बात है के आप ये कुछ दो, तीन, चार विशे की cassette सेलेक्ट करके जितने लेवल पे उसको लोगों को सुना सकें तो माहिती मैक्सिम एक बार लोगों को जानकर ही हो जाए कि देखो ये आफ़त आने वाली है या आ गई है तो फिर वो कहेंगे अच्छा बताओ आप क्या करें वो खुदी पूँछेंगे, अच्छा आप बताओ क्या करें जैसे ये उन्होंने ये पूचना शुरू किया कि आप क्या करें, तो पिर हमारा उनका संबन बनेगा और फिर रास्ते बनाना उसका भी विकल्प है हमारे पास ऐसा नहीं है कि इसका कोई विकल्प नहीं ये इतनी भयाव है जो परिस्तिती आने वाली है इसका विकल्प है और उस पर भी मैं चर्चा करूँगा क्या विकल्प है लेकिन ये विकल्ब तब लागू हो सकेगा जब किसानों के साथ हमारी दोस्ती हो दोस्ती कब बनेगी एक तो आफ़त आने के पहले आपने उनको चेतावनी दे दी कि देखो ये आफ़त आने वाली है दो साल के बाद तुम समल जाओ वो अभी मानेगा नहीं आपकी बात को क्योंकि हिंदुस्तान में थोड़ा विश्वास कम हो गया है पिछले पचास साले शहर से आया हुआ कोई आदमी गाउंवाले से कुछ बात करे तो वो पहली बार में तो मानता ही नहीं है कि ये मेरे काम की बात कर सकता है वो जो कल कह रहे थे ना प्रिंस प्रियंदम की वो अच्छा खाना पीना खिलाएगा आवगत भी कर देगा लेकिन आपकी बात मानेगा नहीं मानेगा इसमें डाउट रहता है तो हो सकता है ना माने लेकिन आपका फर्ज है करतब है आप उसको बताएं सुनाएं जैसे ये आफ़त आएगी तो वो ढूंड़ेगा अच्छा ये दो साल पहले आए थे ये ही बता के गए थे हाँ वो कहेगा रहे दो साल पहले तो आए थे वो हमको बता गए थे कैसिट सुना गए थे ऐसा होने वाला अब तो ये हो गया फिर वो ढूंडेगा जब उसके मन में आपके प्रती जिग्यासा पैदा होगी तो फिर आप जो कहोगे वो ही करेगा वो ये मान लेगा कि आप पहले आए थे मुझे ये बता के गए थे मैंने आपकी बात पे ध्यान नहीं दिया था या मैंने माना था आप गप उमार रहे हैं या आपको कुछ ज़्यादा बोल रहे हैं इतना कुछ होता होता नहीं है लेकिन अब मैंने देख लिया कि ये तो बहुत होता अच्छा आप बताओ अब क्या करें तो ये अभी अपने का काम क्या है अब देखिए ये गैट के साथ मैं आपको एक प्रोग्रेम भी दे रहा हूँ ये गैट का एगरी कल्चर का चैप्टर में या खतम कर रहा हूँ कंक्लूड करके यहां से जाने के बाद हमारा अब जो सबसे बड़ा काम है वो ये कि 2005 एक जन्वरी से गैट लागू हो उसके पहले अपने आसपास में जितने अधिक से अधिक गाउं में हम जाकर ये लोगों को बता दें वो मानते हैं नहीं मानते अलग बात है दो लोगों को सुना दें, दस लोगों को सुना दें, बीस लोगों को सुना दें मेरे हिसाब से खराब है वो 27 नंबर का आर्टिकल क्या कहता है वो ये कहता है अंग्रेजी में बहुत लंबा है मैं आपको सीधे हिंदी बताता हूं टाइम बचाने के लिए आप चाहें तो इसका फोटो कॉपी करा ये कहता है कि भारत में और सौरी भारत में नहीं जहां भी गेट करार लागू होगा उन सभी देशों में इन्वेंशन्स और डिस्कवरीज दोनों को पेटेंट दिया जाए अभी तक क्या होता है भारत जैसे देश में डिस्कवरीज को पेटेंट नहीं है अब discovery और invention क्या होता वो मैं समझाता हूँ देखिए मेरे हाथ में गड़ी है ये गड़ी सबसे पहले किसी ने बनाई तो ये invention है समझ गए? ये गड़ी है मेरे हाथ में ये सबसे पहले किसी ने बनाई तो उसने ये invention कर दिया ये pen मेरे हाथ में है ये सबसे पहले किसी ने बनाया तो invention कर दिया ये चर्खा किसी के हाथ में है किसी ने सबसे पहले बनाया invention कर दिया ठीक है लेकिन नीम का पेड़ है people का पेड़ है वो आपने कहीं ढोड़ लिया जाके तो वो discovery है जो चीज पहले से मौजूद है उसको पता कर लेना गुण दोशों के सहित वो होती है discovery और जो पहले से कहीं नहीं थी उसको बना लेना वो होता invention बात समझ में आ रही है discovery माने पहले से बहुत कुछ है ब्रहमांड में जगत में वो आपने खोज लिया नीम का पेड़ है पीपल का पेड़ है ये बीज है वो बीज है ये फल है वो फल है आपने उसके गुर्वदोश पता कर लिए इसको खाएं तो ऐसा हो जाता है उसको पिएं तो ऐसा हो जाता है तो ये तो discovery है invention क्या है जो पहले से कुछ थाई नहीं और आपने बना लिया वो है invention भारत में अभी क्या होता है सिर्फ inventions को patent है discoveries को नहीं है लेकिन get करार का ये जो article है वो ये कहता है कि whether it is a invention और discovery both are patentable दोनों को patent चाहिए अब इसका अर्थ क्या वो समझ लीज़े अर्थ ये है कि जैसे मैंने ये घड़ी का invention किया तो इस पर patent मेरा patent का मतलब होता legal right एक तरह का कानूनी अधिकार कानूनी अधिकार किस बात का इसको बनाने का और बेचने का दोनों या किसी को दान करने का दान भी करना है तो किसी तो ये अधिकार मेरे पास है अच्छा अब ये अधिकार जिस कानून से मिलता है उसी को patent act कहते है हमारे देश में एक patent act बना हुआ है 1970 से बना हुआ है उसमें ये है कि अगर आपने invention किया तो उस पर तो अधिकार मिलेगा लेकिन discovery किया उस पर नहीं मिलेगा क्यों आपने कुछ नया नहीं बनाया पहले से था को खोज के बता दिया आपने जैसे आपने ये बता दिया कि अध्रक का पानी पीने से ये हो जाता है अब ये तो पहले से था आपने सिर्फ बता दिया लेकिन अधरक बना दिया अगर तो invention हो गया तो अगर आप invention करेंगे किसी चीज़ का तब तो patent है patent माने legal right legal right किस चीज़ का बनाने का और बेचने का लेकिन अगर आपने कोई चीज़ खोजा है तो उस पर आपका कोई अधिकार नहीं है वो discovery है तो हमारे यह discoveries को patent नहीं होता inventions patent होता अब यह 2005 के बाद जब यह लागू हो जाएगा तो discoveries भी patentable है, invention भी patentable तो अब इसमें होने वाला क्या है लडाई मार इस बात की होगी कि जैसे कोई किसान है उसके पास चावल का एक बीज है हजारों साल से चला आया है उसने वो बीज से कोई नया बीज बना लिया तो वो एक discovery है लेकिन ये भी अब patent हो जाएगा 2005 के बाद, जो अभी तक नहीं होता था आपने जैसे आप सुनते ना अमरीका ने तुलसी पे patent करा लिया, दिरग पे करा लिया नीम पे, ये क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि नीम से कोई दवा बनती थी हजारों साल से हमारे देश में अमरीकियों ने उस पे patent करा लिया क्योंकि उनकिया discoveries को भी patent होता है हमारे या नहीं होता अब हमको भी ये लागू करना पड़ेगा तो सभी discoveries patentable है सभी inventions patentable है फिर उसी में आगे का प्रवीजन है कि patent कम से कम 20 साल का है मानि 20 साल तक वो एक वस्तु किसी के बपौती की रहेगी मिलकियत की रहेगी दूसरा ना उसको बना सकेगा ना बेच सकेगा जिसका patent है वही बनाएगा वही बेचेगा ठीक है दो प्रवीजन तीसरा प्रवीजन है कि अगर आपने patent का उलंगन किया violation किया तो आपको एक case चलेगा जिसको एक technical word है reversal of burden of proof के साथ case चलेगा को कैसे मैं समझाता हूँ ये गड़ी का patent मेरा ठीक है तो आपको अदालत में सिद्ध करना है मुझे कुछ नहीं करना है जो करना है वो आपको करना है वकील आपको करना है सिद्ध आपको करना है मैंने चोरी नहीं किया ये आपको समझाना है जज को मैंने आपको आरोप लगा दिया और मेरी छुट्टी हो गई कि ये तो patent मेरा था, इन्होंने तो चोरी कर लिया, अब आप सिद्ध करते रहो कि नहीं मैंने चोरी नहीं किया, मैंने तो ऐसा किया, वैसा किया, लड़ते रहो कि मुझे कुछ करना नहीं है ये है, reversal of burden of proof ये भारत देश में सबसे खराब एक जगे पर है जिससे सबसे आदा अत्याचार इस देश में होता है ये बलातकार के जितने कानून है वो सब reversal of burden of proof के कानून है मानि जिसके उपर बलातकार हुआ है, उसको सिद्ध करना है अदालत में कि हुआ है कि नहीं हुआ है और इसी एक कानून के कारण सब बलातकारी छूटते हैं इस देश कैसे सिद्ध करेंगे आप हिंदोस्तान में एक ही जगे पर ये है reversal of burden of proof वो बलातकार के कानून, रेप के जितने भी कानून है, वो सब reversal of burden of proof में है, और आप जानते हैं कि कितने केसिज रेप के होते हैं और कितना उसमें कन्विक्शन, कन्विक्शन रेट रेप केसिज में 1% भी नहीं है माने रेप करने वाले सौ लोग है, उनमें से किसी एक को सजा होती है, निन्यानवे छूट जाते हैं, क्योंकि reversal of burden of proof है इसमें महिला को सिद्ध करना है कि उसके उपर बलातकार हुआ या नहीं हुआ जिसने किया है, उसको कुछ नहीं करना है वैसा ही reversal of burden of proof अब आ जाएगा 2005 में, सभी patent कानूनों पर तो अब जैसे कोई विदेशी company है, मान लो उसने कुछ बनाया उसने घड़ी बनाई और मैंने भी घड़ी बनाई अब वो मेरे उपर आरोप लगाईगी कि आपने तो हमारे patent की चोरी कर ले अब आप सिद्ध करते रही है अदालत में कि आपने चोरी की है, कि नहीं की है की है तो कैसे की है, नहीं की है तो क्यों नहीं किये, लड़ते रहिए, दस साल, बीस साल, पचीस साल, उतने समय में वो कमपनी माल बेचती रहेगी, दंदा करती रहेगी, किसी दिन मानलो केस जीत भी गए, तो पचीस साल तो गए आपके हाथ से, फजा दिया उनों, अब वो करेंगे क्या, विदेशी कमपन में डाली और केस लगा दिया, कि ये तो इन्होंने हमारा वाइलेशन किया पेटेंट का, अब जगड़ा चलाते रहिए, ललते रहिए, हैं, हाँ, आप कर सकते हैं, जरूर कर सकते हैं, अगर आपकी हिम्मत है, तो आप उनको अगर कर सके हैं, ऐसा कोई केस, तो आप उनको है, उसको देखकर मैं कह रहा हूँ, कि आप एक करेंगे, वो हजार करेंगे, हाँ, वो तो तभी, अगर आपके पास कोई पेटेंट है, और आपको लगता है कि कोई विदेशी कंपनी ने आपके पेटेंट की चोरी की है, तो आप केस कर सकते हैं, बशरते की पेटेंट है, अगर पेटेंट नहीं है, तो आप कोई केस नहीं कर सकते हैं, अब वो क्या है, उन्होंने यहां क्या किया हिंदुस्तान में, यह कानून तो आएगा 2005 से, पेटेंट अप्लिकेशन उनके अभी से पड़े हुए हैं, अहां मैं बात करता हूँ, तो पेटेंट अप्लिकेशन पहले आएगा, पेटेंट उसको दिया जाएगा, डेट का उसमें कैलकुलेशन है, अचा अब कानून लागू होने जा रहा है 2005 एक जन्वरी से, ध्यान रखिए, अगर किसी कमपनी ने आज के दिन में कोई पेटेंट अप्लिकेशन फाइल किया, और आपने 2001 के बाद उसी क पेटेंट अप्लिकेशन फाइल किया, आपको पेटेंट नहीं मिलेगा, वो कमपनी को मिलेगा, क्योंकि उसने पहले अप्लिकेशन दिया है, तो उन्होंने क्या किया है, ये तो चालाक लोग हैं अमरीकियों, हम तो उतने चालाक नहीं हैं, उन्होंने आज इही सब अप्ल इडली बनाने के प्रॉसेस पर पेटेंट अप्लिकेशन दे रखा है। उप्पव उत्तपा बनाने के प्रॉसेस पर पेटेंट अप्लिकेशन दे रखा है। उन्होंने मिरी का 40 तरह से इस्तेमाल हो सकता है। उस पर पेटेंट अप्लिकेशन दे रखा है। सूखडी बनाने तो वो ऐसी list है कड़ी बनाने पर 40 patent application दिये हुए कड़ी कड़ी तो हम रोज बना के खाते हैं न जापान की एक company और अमेरिका की एक company ने 40 application फाइल किये हुए हाँ, hotel में hotel में बना के market में नहीं बेच सकेगा जब तक कि आप वो company की permission ना ले ले घर में तो मैंने कहा, आपको मैंने बता दिया कि जो भी काम आप market के लिए करेंगे get उसमें आगे आएगा और अगर आप अपने लिए कर रहे हैं तो get कहीं नहीं आने वाला ठीक है, तो अब आप hotel चलाते हैं patent application उन्होंने कड़ी का दिया हुआ है और एक particular prescription पर patent मिला है तो आप वो कड़ी बनाना चाहते हैं तो permission लीजिए उस company की उसको royalty दीजिए उस company की तब आप बना के बेच सकते हैं वो कड़ी नहीं तो नहीं देगा, अगर बेचा तो वो आपके ऊपर case करेगा कि इसने मेरा patent violate किया है हाँ जी हाँ नहीं महिला को सिद्ध करना पड़ता है अदालत में जो होती है वो पीडिता के लिए सब case है, पूरा पीडित तो खड़ा, वो माने करने वाला तो खड़ा है, बॉक्स में सब पूछताच उस महिला से होगी क्योंकि reversal of burden of prove है ये अंग्रेजों का दिया हुआ है हिंदुस्तान में reversal of burden ये यूरोप में है तो यहां भी आ गया वही उन्होंने gate में ले आया तो जिसके उपर सब जो भुक्तब होगी है सब कुछ उसको सिब्द करना है और जिसने सब किया है उसको कुछ भी नहीं करना है हाँ, अभी patent का charge कितना है? हिंदुस्तान में अगर आप कोई discovery को patent कराने के लिए कोई process को patent कराने के लिए तो अलग-अलग categories है अलग-बख साड़े 300 रुपए, 400 रुपए है अगर आप वही patent विपो में कराने जाएं तो 5 लाख डॉलर है विपो, World Intellectual Property Organization जो एक बड़ी संस्था है जहांके patent की कीमत दुनिया में सबसे ज़ादा मानी जाती है वहाँ 5 लाख डॉलर है तो यहां भारत सरकार साड़े 300-400 रुपए अब विदेशी कंपनी के लिए बढ़ा दिया मान लो उन्होंने 10,000 कर दो 2005 के बाद 10,000 करेंगे, 50,000 करेंगे वो होगा लेकिन उनके लिए 50,000 क्या 75,000 हो गया देखिए अभी 75,000 तो हो गया जो कभी साड़े 300 था अब 75,000 हो गया एक, आपको रोकने के ये रास्ते हैं कि उन्होंने application fees बढ़ा दिया और ये जो fees होती है वो refundable नहीं है आप ये ध्यान रखना patent नहीं मिला तो fees refund नहीं होगी डूपने वाली है हाँ नहीं application file करते में patent मिला नहीं मिला वो तो बात दूर किये है हो सकता है नहीं भी मिले application file होते ही आपको ये जमा कर देना है पैसा word intellectual property organization तो ये patent काई ये जो patent है ना वो सभी industries में है सिर्फ खेती में नहीं दवाओं में नहीं सभी में है क्योंकि हर जगे machine बनती है हर जगे processes बनते है processes के सभी patent discoveries patent बने जाते है और product के सभी patent inventions होते है अब इसमें किया है ? एक next provision फिर क्या है ? next provision ये है कि provision जो है processes को भी दो product को भी दो अभी तक भारत में ऐसा होता है कि process को दिया जाता है product को नहीं दिया जाता medicine के छेत्र बाकी छेतर में तो दूसरी परिष्टे थे लेकिन 2005 के बाद आप दोनों को दो अब यह process और product की समझा देता हूँ गड़ी बनाया एक तरीके से वो एक process है गड़ी बन गया वो product है तो product का एक patent, process का एक patent भारत में क्या होता है कि कुछ field ऐसे है जहां पर product patent है, otherwise नहीं है कुछ ही field है वो 10 बारे से जादा नहीं है बाकी सब में process है लेकिन यह 2005 के बाद आपको सभी में करना है तो अब ऐसे समझे कि गड़ी बना रहे है इसका process भी patent हो गया और गड़ी भी patent हो गयी गड़ी का design भी patent हो गया इसके अंदर के number इस तरह से लिखे है यह भी patent हो गया आपने इसमें इतने सारे खाण यह भी patent हो गया ऐसा clip है यह भी patent हो गया यह pen है pen का cap का यह design है यह भी patent हो गया निप का design है वो भी patent हो नीचे का यह patent सब सब अब हो गया तो मैंने मैंने का legal right हो गया legal right हो गया तो उसी को बनाना उसी को बेचना और कब तक 20 साल तक 20 साल के पहले ना कोई दूसरा बनाएगा ना बेचेगा उसको बदा तो तो ये सभी छेत्र में होगा ये दवा में भी होगा उद्योग में भी होगा textile में भी होगा, खेती में भी होगा, जितने भी sector है, सब में होगा, services में भी होगा, services में क्या होगा, जैसे state bank of India, उसका कोई symbol है, ठीक है, अब वैसा symbol कोई ने दूसरे ने अगर लगा लिया, तो patent violation का case, हमारा भी स्वानन का कोई symbol है, हमने pretend लिया, किसी दूसरे ने यूज़ कि हम भी case कर सकते, मने यह जगड़े ही बढ़ने है, शांती तो नहीं रहनी है, यह तो मुस पर करो, वो उस पर करे, वो उस पर करे, अभी तो 4 करोड case spending है, फिर जब यह आ जाएगा, आप सोचो, 10 करोड हो जाएंगे, 15 करोड हो जाएंगे, और अपनी अदालत की यह capacity है, कि 4 करोड case को, अगर मने समाधान करना हो, तो अरुन जैटली कहता है, कम से कम 400 साल लग जाए, साले 300 से 400 साल लग जाएगा, अभी जो case spending है, जब यह सब आ गया, तो कल पना करो क्या होगा, हजारों साल तो अब तक बना सकते हैं, लेकिन वो भी बना सकता है, जैसे आप गड़ी बनाते हैं, ठीक है, citizen company ने आपके उपर violation case किया, तो अब इसमें जो provision है, वो यह कि जिसके उपर case किया, उसका production stop, immediate, लेकिन जिसमें case किया, उसका production चालू, आप जब छूट जाएंगे, तब दुबार से production चुरू कर सकते हैं, बने application, इसका एक board है, special board, जिसको dispute settlement council या dispute settlement board कहा जाएगा, तो आपने case दे दिया, प्राइमा फिसाई उसने मान लिया, बस उसी दिन से आपके उपर restrictions आने शुरू हो जाएंगे, और जिसने case किया है, उसके उपर कुछ नहीं है, उसे कुछ सिद्ध भी नहीं करना है, मान लीजे, judgment यह आया कि आप जीत गए, और वो हार गया, तो 20 साल तो गए ना आपके, अब आप नहीं से शुरू करिये production, वो company आपको surrender करेगी, लेकिन 20 साल में उसने जो कमा ना था, कमा लिया, हाँ, वो कर सकते हैं, बशर्ती के patent हो, without patent नहीं कर सकते ना, और मैंने आप से कहा कि application उन्होंने कर लिये, आप भी application करना शुरू करिये, 75-75,000 रुपए भरिये एक-एक application में, अब कितने लोग लेंगे, और हो सकता है, आपने जो application दिया, वो पहले से आ गया है, तो judiciary ये जो है ना, देखिए, एक बात ध्यान रखिए, कि अभी तक भारत में ऐसा माना जाता है ना, वैसे है नहीं वो, माना ये जाता है कि judiciary independence जैसा है, लेकिन judiciary का सारा independence निकल जाएगा, वो get के नीचे आ जाएगा, पूरा का पूरा judiciary उसके नीचे आ जाएगा, क्योंकि आपके सब कानून फिर वैसे ही बनेंगे, IPC चेंज करना पुड़ेगा, CPC चेंज करना पुड़ेगा, CRPC चेंज करना पुड़ेगा, तो ये जो गुलामी है, get की, वो मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि ये इतनी खतरना गुलामी है, जो East India Company भी कभी नहीं लाई, अंग्रेजों ने जो नहीं लाई, European लोगों नहीं लाई, उससे भी जादा खतरना की गुलामी है, और इसलिए लड़ाई भी आप समझ लीजे, उतनी ही जादा मुश्किल होने वाली है, अंग्रेजों की लड़ाई बहुत आसान थी, आज ये हम बिलकुल कह सकते हैं, बहुत विश्वास के साथ कह सकते हैं, अंग्रेजों से लड़ाई बहुत आसान थी, जो भी हमारे करांतिकारी लड़ गए, वो बहुत आसान लड़ लड़ गए आपको उससे हजार गुनी जादा मुश्किल लड़ाई लड़ने है अंग्रेज थे तो दुश्मन आपका एक था सामने दिखाई देता था यहां तो अंदर ही अंदर दुश्मन खड़े होने वाले मैंने आपको खेती का एक उधारन दिया था कि चीप अब आप पहले लड़ाई लड़ेंगे या इनके जगड़े सुल जाएंगे अंग्रेजों के खिलाफ तो ये था कि मजदूर भी और किसान भी और कारीगर भी सम मिलके लड़ सकते थे यहां तो सब भाई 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 दुश्मन हो गए एक दूसरे के तो एक गैट के मन कहते हैं और दुश्मन हम दोनों का वो अमरीका में बैठा हुआ है यही तो हो रहा है ना आज भी तो ये लड़ाई आज की थोड़ी मुश्किल है और मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ कि ज़्यादा मुश्किल लड़ाई ज़्यादा समझदारी से ही लड़ी जा सकती है स हमसदारी हमारी होनी चाहिए किस पे भीक मांगने में ये मैंने देखी आप घड़ी देखी है तो बारे बजरा है आपके भोजन का समय हो रहा है और मैं आप इसको खतम करना चाहता हूँ लेकिन अगर आप लोगों की इक्षा हो तो इसको थोड़ा कंटीन्यू कर सकते है इस सेंस में कंटीन्यू कर सकते हैं कि अभी मैंने दो चैप्टर लिये अभी इसमें टेक्स्टाइल बाकी है ये ब्यापार वाला जो ट्रेड का है वो बाकी है services का बाकिया यह bank वाले बैठे है बीमा वाले बैठे हैं तो उसमें से 2-2-3-3 provision इसी तरह से लेकर सुना देता हूँ और अंत में अंत में मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि आपको कुछ अंदाजा लग रहा है कि यह कितने खतरनाक लोग है आपके सामने अभी आया है उनको अंदाजा था क्योंकि मैंने बता है न हर 30-40 साल में उनकी economy में recession आता है यूरोप और अमेरिका में वो recession को दूर करने के लिए वो पहले से planning करके रखते हैं अभी यह recession आएगा तो कहा युद्ध करना है अभी यह आएगा तो क्या करना है वो पचास साल पहले से हिसाब करके calculation करके चलते हैं और हम इस मानसिक्ता के भई आजाएगा तो सोचेंगे ठीक है ना? जैसे अभी इन्हों ने कहा पिंगले जी ने कहा भई जो सबका होगा हमारा हो जाएग यह हमारी मानसिक्ता है यह दोनों मानसिक्ताओं में जमीन आस्मान का फरक है उनका मन ऐसे चलता है कि अगले पचास साल में क्या क्या हमें करना है उसकी वो माइक्रो लेवल पे calculation शुरू कर देते हैं commission बन जाते हैं studies होने लगती है सब सब होने लगता है हमारी मानसिक्ता यह है कि आजाएगी सिर्पे तो देख लेंगे आजाएगी तो सब मदद करने के लिए कठे भी हो जाएगे पहले से कुछ नहीं करेंगे अब यह जो दो अलग तरह की मानसिक्ताओं है यह यह करते हैं तो अपने को बचाने का तरीका क्या हम भी सोच लेते हैं यह 50 साल पहले 1947 में हमारी आदत वैसी नहीं है हमारी से मतलब हम हिंदुस्तानियों की हिंदुस्तानियों की मतलब मंगला देशियों की पाकिस्तानियों की यह जो नजदी के ना यह सब एक ही तरह के लोग तो यह जो मन हैं वो अलग अलग तरीके से चलता है European और American जो मन होता जो mind होता वो एक तरह से काम करता है हिंदूस्तानी मन जो है एक अलग तरीके से काम करता है यह इतना differentiation कैसे है तो मैं next जो आप से share करना चाहता हूँ है कि ये भी जरा हमें समझ लेना चाहिए कि उनका मन ऐसा क्यों काम करता है आपके मन में ये है कि वो सब को लूट मारी करके सब भर भर के अपने घर में ले जाने का ये मानस कैसे आता है ये इसको लूटो, इसको लूटो यहां मार करो, वहां मार करो एक interesting बात बता दू यूरोप की पूरी philosophy में trade और plundering में कोई फरक नहीं है plundering, plundering माने loot part loot part को ही व्यापार कहा जाता है आप इस बात को दिहान रखना यूरोप के जितने भी बड़े philosopher हुए, जैसे अरिस्टोटल है विकारते है लिबिनिज हैं, जो बनाते है समाज की philosophy, हमारे आरिशी मुनी बनाते हैं, उनकी हाँ philosophers उन सबी ने ये माना है कि व्यापार और loot मार में कोई अंतर नहीं है, वो एक ही है माने जब वो ये कहते हैं कि हम व्यापार कर रहे हैं तो आप जान लो कि वो loot मार कर रहे हैं हमारे लिए दोनों अलग अलग है हम loot मार और व्यापार में हमारे लिए जमीन आस्मान का फरक है हम व्यापार भी करते हैं तो बहुत ethics के साथ करते हैं कि सवेरे जवान देदी आपको ये भाव की तो यही भाव पर बेच रहा हैं, बले दुपहर को भाव कुछ भी हो गया. तो हमारा मन तो ऐसे चलता है, एथिक्स वाले हैं, नियम वाले हैं, सैयम वाले हैं, कानून, अपने आत्म सैयम वाले हैं, वगरह हो. और वो इस तरह के हैं कि कहीं भी लूट मार कर लो वो भी व्यापार है किसी को भी मार दो वो भी अच्छा ही है नहीं मार दो गुलाम बना लो वो भी अच्छा है तो ये जो मन बना है उनका वो कैसे बना है वो थोड़ा हमें समझ लेना चाहिए तो क्या होगा कि थोड़ा मैं मानता हूं कि थोड़ी समझ पूरी जैसी हो जाएगे नहीं तो अदूरा अदूरा अभी जैसे आपके मन में यह आने लगेगा उनके मन में दया नहीं आती बिल्कुल कभी कि ये करोणा लोग मर जाएंगे भूके नहीं आती क्योंकि मन वैसा बना हुआ है उनके मन में करोणा नहीं आती कभी आप कहते हैं ना कि मनुश मनुश तो सब एक ही होते है प्रेम है प्यार है करोणा है ये तो यूनिवर्सल है ये यूनिवर्सल है लेकिन उसके परसेक्शन्स अलग अलग है अर्थ सब के लिए अलग अलग है आपके लिए दया प्रेम करुणा का जो अर्थ है वो यूरोपियन के लिए नहीं है वो ये कहेंगे कि ये गेट करार लागू करके हम आपके उपर दया ही कर रहे हैं आपको अपने से मिला रहे हैं ना तो ये दया ही कर रहे हैं या आपके प्रती हमारा प्रेम ही है जो हम दिखा रहे हैं आपको आपने किसी का आलिंगन किया और उसकी हड़िया तोड़के चटका दिया आपने का तुम मैंने तो आलिंगन ही किया था अब तुमारी हड़ी तूट गई तो क्या करूँ हाँ तो ये जो माननेता है ना वो कहेगा भई मैंने तो प्रेम करने के लिए गले मिला अब आपकी हड़ी तूट गई तो क्या करूँ अब उसका तो वैसा है मन भी वैसा है शरीर भी वैसा है जैसा मन होता है, वैसे ही शरीर बनता है, और जैसा मन चलता है, वैसे विचार आते हैं, आप तो जानते हैं, मन की गती से ये सब होता है, मन में आपने कुछ धारण कर लिया, तो वैसी दुनिया बनाएंगे आप, भई आप अपने घर में, आपने कुछ मन में तै किया हुआ ह तो उसका वैसा होगा, किसी का किशिन गर के बाहर मिल जाएगा, किसी का गर के अंदर मिल जाएगा, किसी का बातरूम बाहर मिलेगा, यह सब मन का खेल है, वो का है न मन के हारे हार है, मन के जीते जी, सब खेल तो मन से ही होता है, हारना जीतना भी मन से होता है, तो उनका मन कैस है हमारा मन कैसा है ये थोड़ा हम अगर समझ लेंगे तो ये सब जो लगता है ना ये आपको भयावे नहीं लगेगा नहीं तो इसमें डर लगेगा आपको और मैं नहीं चाहता कि हम डर है अभी क्या है कि ये गेट करार का मैं ज़्यादा सुनाता हुनाता नहीं हूँ तोड़ी बहुत हिम्मत है वो भी चली जाएगी, आप तो थोड़ा और डरा देंगे, तो अंत में तो यही कहेगा न, जो सब का होगा, मेरा भी हो जाएगा, सब भूके मरेंगे, मैं भी मर जाओंगा, तो यह डर का ही तो प्रतीती है, मेरी हिम्मत नहीं है आप कुछ करने की तो मैंने मान लिया, आप जो सब का होगा, मेरा भी हो जाएगा, तो यह नहीं करना है हमाएं, हमारा भी न हो, हम किसी और का भी न करें, तो उसके लिए थोड़ी एक समझ अगर बन जाए हमारी, कि उनका मन कैसा है, उनका विश्वास कैसे है, उनकी परंपराएं कैसी है, उ यूरोपियंस और अमेरिकंस, वो मैं एक थोड़ी सी बात और सुनाना चाहता हूँ, फिर उसके बाद, आपको ये बात और बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी, क्योंकि ये प्रशन मेरे मन में भी आते थे, जब हम धरमपाल जी के साथ चर्चा करते थे, और धरमपा कर देते, इनके मन में प्रशुचित क्यों नहीं आता, कि हमने 10 करोड़ अमेरिकंस को मार दिया था, या आस्ट्रेलिया में मार दिया 2 करोड़ लोगों को, या निउजीलेंड में मार दिया, कभी इन्होंने सोचा नहीं क्या, ये प्रश्ण में धरमपाल जी से अकसर करता कि हम जब इतने द्रवित होते हैं, किसी को मरता हुआ देख लें, कहीं सड़क पे खून दिखाई दे जाए, तो वोमिटिंग सेंसेशन हो जाता है, अब इन्होंने दस करोड लोगों को मारा होगा, तो कितना खून बहा होगा, कैसे कतले आम हुआ होगा, इनको कहीं कोई दर् लीफ नहीं है, तो ये कैसे है, तब धरमपाल जी ने का कि देखो, अगर ये बात तुम्हें समझनी है, तो ये यूरोपियन और अमेरिकन लोगों की प्राइवेट लाइफ जरा समझने के कोशश करो, उनकी प्राइवेट लाइफ कैसी है, क्योंकि जो कुछ निकलता है, व आपका क्या व्यवहार है, घर के नौकर चाकरों के साथ आपका क्या व्यवहार है, आपके घर में जो वस्तुएं हैं, उनके साथ आपका क्या संबंद है, क्या रिष्टा है, कैसे व्यवहार करते हैं, वस्तुएं को कैसे प्रयोग करते हैं, कैसे नहीं करते हैं, कपड़े क कैसे दोते हैं, कैसे सुखाते हैं, कैसे नहीं सुखाते हैं, यह सब निजी वो है, प्राइवेट लाइफ है, यह जो प्राइवेट लाइफ में से ही पब्लिक लाइफ बनती है, वो जो आप घर में करेंगे, वो ही बाहर करेंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता कि घर में आप एक करे आएगा, बाहरी आपके पहनावे में परिवर्तन आजागा, मन नहीं बदलता, मन तो वैसे ही काम करेगा, तो ये लोग जो अंग्रेज हैं, या यूरोपियन है, या अमेरिकन हैं, जो ये सब कहतकी काम कर रहे हैं, गेट लाया, आयमेफ लाया, वर्ड बेंक लाया, उनका मन क कैसे काम करता है, उनकी व्यवस्थाएं कैसी रही है, प्राइवेट लायफ कैसी रही है, अगर वो थोड़ा हमको समझ में आया, तो मुझे लगता है कि ये हमारी समझ थोड़ी और पक्खी हो जाएगी, मैं चाहता हूँ कि थोड़ी एक समझ बन जाए, तो फिर क्या है कि जो भी कुछ कर रहे हैं, उसमें भय नहीं आएगा, डर नहीं पैदा होगा, नहीं भय पैदा होगया, डर पैदा होगया तो मुझकिल हो जाएगी, तो हम ही बैठ जाएगे घर में, कि अब तो कुछ होने वाला नही है, डूब रहा है तो हम सब डूब, वैसा कुछ न हो, पर डर तब होता है जब आपको ग्यान न हो। ग्यान हो गया तो निकल जाता है। अब जैसे कोई साफ है आपको अगर ग्यान है कि ये तो मारने वाला नहीं है। साफ तो कई तरह के होते हैं ना। दो तीन तरह के साफ हैं जिनों ने आपको काट लिया तो आपकी मौत हो दूसरा इसी में एक बात सांप का व्यवहार का अगर आपको ग्यान है उसका व्यवहार क्या है तो आपको मालूम है कि आपने उसके उपर पैर नहीं रखा तो वो कुछ करने वाला नहीं है अब ये क्रश्नमूर्थी भाई बताते रहते हैं खेत में काम करते हैं सांप इनके पड़ुक से निकल जाता है फिर एक दिन ये बता रहते हैं कि इनका कुट्टा और सांप खेलते रहते हैं वो कुट्टा उसको भुखता रहता है वो उसको फुकारता रहता है दूसरा एक दूसरे को काटता नहीं है तो हमें व्यभार मालूम है, कुट्टे का भी और सांप का भी, तो ना हमें कुट्टे से डर लगता है ना सांप से डर लगता है, इन्होंने एक दिन बताया कि इनके कुट्टे के ऊपर सांप सो रहा था, अब ये कुट्टे के ऊपर सांप सो रहा था, तो आपके ऊपर भी सो सकता है और यह जो छोटे बच्चे हैं उनको डर नहीं लगता क्योंकि वो इस पच्छडे में नहीं पढ़ते हैं वो पकड़ लेते हैं हास से अब आप पकड़ते हैं कि नहीं नहीं पकड़ना काट लेगा हो सकता है नहीं भी काटे हो सकता है काटे और जरूरी नहीं है कि सब साफ के काटने से ही मौत हो जाए लेकिन आदे से ज़्यादा लोग ऐसे ही मर जाते हैं साफ काटने से के साफ में काट लिया, तीन चार जहरीले साफ हैं, उसमें रसल स्वाइपर है करेथ है, कोबरा है और एक दो है, वही काटने से मरता है आदमी, बाकी से तो कोई प्रश्णी नहीं है मरने का, लेकिन डर हमें सभी से लगता क्योंकि हमें किसी के विवहार का पता नहीं है, ऐसे ही बिच्छु है, बिच्छु काटने से दर लगता है, लेकिन बिच्छु का विवहार अगर हमें मालूम है कि वो कब काटेगा कब नहीं काटेगा ठीक है कुटे से दर लगता है लेकिन कुटे का व्यभार हमें मालूम है वो कब भूंकेगा कब नहीं भूंकेगा गाये से बहुत लोगों को डर लगता है रोटी खिलाते खिलाते भी दूर से कई मार न दे हमको तो ये डर क्यों है क्योंकि गाय के व्यवहार का अंदाजा नहीं है अगर अंदाजा हो जाए तो उससे भी डर नहीं लगेगा जबी भी दुनिया में कोई भी काम करते समय आपको क्रियाओं का अंदाजा हो प्रतिक्रिया का अंदाजा हो हमें मालूम नहीं है कि वो व्यवार कैसा करते हैं अगर हमें मालूम हो तो फिर उसी के हिसाब से रणनीती बना सकते हैं तो मुझे आज के समय में 10-11 साल ये सारा काम किया अब मैं इस निशकर्स पर पहुँचा हूँ कि अगर आज़ादी बचाओ आंदोलन या कोई भी देश के लिए कुछ करना चाहता है और खासकर ये अंग्रेजियत की और गुलामी की व्यवस्था से निकाल कर पूरे देश को अपनी व्यवस्था में लाना चाहता है ऐसे हर व्यक्ति को गुलामी लाने वाले लोगों के व्यवहार का ग्यान होना उनके मन का ग्यान होना उ मुझे जब से ये हो गया मेरे मन से डर निकल गया, पहले मुझे भी डर लगता था, 94-95 में मैं भी डरता था, ये गेट करार पढ़ते पढ़ते कि अरे ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा, इतना हो जाएगा, लेकिन अब ये डर नहीं है, क्योंकि मुझे थोड़ा अब आपको किसी के विवहार के बारे में पता है, तो आप उसी तरह से अपने को डिफेंस कर सकते हैं, या ओफेंसिब बना सकते हैं, आपको मालूम है कि आपके घर में आने वाला, आपको सीधे गाली ही देने वाला, उसका विवहार ऐसा है, तो आप अभी से तैयारी कर सक तो होना चाहिए कि इनका मन कैसा है, व्यभार कैसा है, व्यक्तित तो कैसा है, उनकी प्राइविट लाइफ कैसी है, उनकी पब्लिक लाइफ कैसी है, तो मैं एक व्याख्यान गंटे-डिल गंटे का उस पर देना चाहता हूँ, जो मेरी समझ बनी है पिछले दस साल थोड़ा अध्यन करके धरमपाली से चर्चा करके कुछ किताबें पढ़के वो मैं आपको बताना क्योंकि आपको वो करना पड़ेगा तो दस साल आपको लग जाएगा हाँ तो ये दस साल आप बिगाड़े नहीं मैंने तो बिगाड़ा लेकिन आप न बिगाड़े उतना ग्यान अगर उतनी समझ हो गई तो ये सब कुछ जो खेल चल रहा है गेट का, वर्ड बेंग का, इमेफ का ये सब आपको समझ में आने लगेगा और वो समझ बन जाए तो मुझे इस बात का कोई गम नहीं है कि आप आजादी बचाओ आंदुलन में रहें या न रहें आप छोड़के भी चले जाएं तो मुझे कोई गम नहीं है मुझे इतना संतोश होगा कि एक समझ वाला नागरिक हमने बना लिया हमारी तो बहुत बड़ी भूमिका ये है कि एक समझदार व्यक्ति इस देश में हमने पैदा कर दिया हमारी मदद से हमारे आंदुलन की मदद से या हमारे कामों की मदद से और यही अगर समझदार लोग बढ़ते चले गए हजार दो हजार लाग दो लाग तीन लाग यही व्यवस्था को बदल देंगे जिनको एक बार समझने आ गया कि ये ऐसे चलती है व्यवस्था और इसका सुभाव ऐसा है व्यवहार ऐसा है तो इसके विपरित व्यवस्था कैसी होगी उसका सुभाव कैसा होगा विवार कैसा होगा आपका पडोसी है उसका विवार सुभाव आपको मालूम है तो पडोसी से रिष्टे कैसे बनाने है वो आप जानते है हुदा एक नहीं होता मेरे पडोस में रहने वाला मासाहरी है दारू भी पीता है, यह भी करता है तो मुझे मालूम है कि उससे क्या रिष्टे बनाने लेकिन मेले बगल में में रहने वाला मेरे जैसा है तो मुझे मालूम है कैसे रिष्टे तो हमारे बगल में रहने वाले ये देश थोड़ा दूरी पर यूरोप और अमेरिका, इनका सुभाव, इनका ब्यवहार, इनका मन, किस मैंसे ये सब निकलता है, वो थोड़ा अगर समझ में आए, फिर उसके बाद ये गैट, आयमेफ, वर्ड बेंक, ये सब प्रशनात के लि कहीं, कोई मन में ये नहीं, तो उसके जवाब तो देने पुड़ेंगे, क्योंकि वो उसकी समझ बनाने में मदद करेंगे, तो वो जवाब आप इसी तरह से दे पाएंगे, अपने एक मिनट कहके खतम कर रहा हूँ, थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन चुकि आगया विश इसलिए, कि अपने को पूरे भारत देश की कोई भी किताब में, कोई भी सिक्षा में, ये बताया ही नहीं जाता कि यूरोप की प्राइवेट लाइफ कैसी है, हमें कुछ नहीं मालूम हैं, कि उनके आप फ्लाइ ओवर्स इतने बने हुए हैं, क्योंकि हम थोड़े गए हैं हमारे जैसे कुछ लोग ये क्रश्नमूर्ती जैसे बेल जी भाई जैसे कुछ गए हैं विदेश में, तो उन्होंने देखा है फ्लाइ ओवर है, फ्लाइ ओवर के ऊपर फ्लाइ ओवर है, रोड के ऊपर रोड है, दो सो मंजल इमारत है, पांसो मंजल इमारत है, हजार मंजल इमारत है, रादबर भिजली से ज़गमगाती है, और इतना प्रकाश करती है दिन में भी रात रहता है, रात में भी दिन रहती है, ट्रेन से एक मिनट लेट नहीं होती है, फ्लाइट में एरपोर्ट पर हर निट एक हुआया जो करता है, accident नहीं होता वगर वगर वगर, ये सब हम एक होता हैं, लेकिन इसके पीछे जो काम करने वाला मन है, वो तो आदमी का है, वो तो आ था, वो नहीँ मालू Мेघकर आई। उनकी private life क्या है, वो नहीं मालू मेघकर, अगर आपको तो ये हैं कैसे, क्यों हैं ऐसे, हम ऐसे क्यों नहीं हैं, हमारा मन ऐसे क्यों नहीं सोचता कि हम जाएं और श्री लंका पर कब्जा कर लें, या हमारा मन ऐसे क्यों नहीं कहता कि हम पूरा इंडोनेशिया, मलेशिया जाएं और सब को एक तरफ से हिंदू बना डालें, इन्हों क्यों नहीं सोचता है हमारा मन हमारा मन ऐसा क्यों सोचता है कि मुसल्मान भी आया तो पहले पानी तो पूची लेंगे कि यार गुड़ खालो और पानी पीलो पिर बात करते हैं भले वो हमारा दुश्मनी क्यों नहीं तो हम तो ऐसे सोचते हैं और उसके हिसाब से action करते हैं वो बिलकुल दूसरे तरह से सोचते हैं और action करते हैं मुझे एक बहुत महत्यों की बात धरमपाल जी ने कही थोड़े मैं रोज सवेरे उनके साथ टहलने जाता हूँ इसलिए आपके पास मैं सवेरे के सत्र में नहीं रहता ये मेरा नियब है कि जब मैं यहां रहता हूँ वरधा में तो उनके साथ रोज सुवे एक दो ढ़ाई किलोमेटर पैदल चलके जाते हैं फिर आते हैं तो पैदल चलना नहीं है उसमें हमारा बहुत education होता है मैं उनसे पूछता हूँ वो जवाब देते हैं मैं पूछता हूँ वो जवाब देते हैं मैं पूछता हूँ वो जवाब ऐसे अभी क्या हुआ थोले दिन पहले कुदेयन वाजपई नाम के वेक्ति आए बड़े हिंदी के लेखक हैं मैं उदेयन वाजपई धरम पाल जी हम गए ऐसे ही घूम्ड़ उदियन वाजपही ने एक प्रश्न किया और बड़ा इंट्रेस्टिंग, उन्हों ने कहा कि ये यूरोप के लोग इस किन के लिए इतने अप्सेसिब क्यों है इसको अब समझ ये ऐसे वो शेक हैंड करेंगे, हाथ में लाएंगे हम तो नमस्ते करेंगे, दूर से आप महां करेंगे, मैं यह कराओ, मैं नमस्ते वो नहीं, वो शेकन करेंगे और शेकन भी करेंगे तो पूरा यहां तक हाथ पकलेंगे और नज़दीक लाएंगे और नज़दीक लाने के बाद किस भी कर सकते हैं आपको तो उदियन बाजपी ने एक प्रश्ण पूछा कि ये किस करने के लिए इतने परिशान क्यों रहते है आजनवी आदमी के साथ भी सिर्फ अपने परिचितों के साथ नहीं हम तो परिचित के साथ करेंगे मेरा बेटा है मेरी बेटी आपका बेटा आपकी बेटी आप उसको ये सब कर सकते हैं लेकिन वो अजनवी के साथ भी करेंगे जिससे उनका दूर दूर तक कोई रिष्टा नहीं है और ऐसे बहुत उदारण आपको मिलते रहते हैं तो उन्होंने एक बड़ा अच्छा मुझे बहुत इंट्रेस्टिंग लगा गए ये क्या जवाब देते है दरम तो दरमपाली ने का वो तूनकी प्राइवेट लाइफ से देख लो मिलेगा तो मैंने का प्राइवेट लाइफ से बताया कि ये किताब है ये किताब है ढून लो मैंने का इसमें तो बड़ा इंट्रेस्टिंग है इंट्रेस्टिंग क्या है उनको सब सामने वालों से डर लगता है इसलिए उसको छूके देख लेते हैं कि कोई हत्यार वत्यार तो नहीं है हाँ ये है हाँ और जब वो गले मिलेंगे आलिंगन करेंगे तो पूरा पीठ पे हाथ फिराएंगे आपके यहां हाथ फिराएंगे पीठ पे ऐसे पकल लिया और ऐसे हाथ फिराएंगे पीछे तो कुछ छुपाया नहीं है और हाथ मिलाएंगे तो यहां तक ऐसे हाथ पकड़ लेंगे ऐसे ऐसे करके फिरा देंगे देख लिया कि यहां कुछ छुपाया नहीं है यहां कुछ छुपाया नहीं है यहां भी कुछ छुपाया नहीं है यह है उनकी माने सकता यह है उनका मन अब हम कहते हैं कि देखो वो भेदवाव नहीं मानते छुआ छूत नहीं मानते वो सबको किस कर सकते हैं अब बात तो ये है कि उनको डर इतना है कि सामने वाले के हाथ में कुछ हतियार हो सकता है वो भोग देगा मेरे पेक में आलिंगन करते समय गले मिलते समय उनको डर है इसलिए आपसेशन है अब उस दिन घूम गया हमारा धिमाग तो घूम गया फिर उसी हिसाब से देखना शुरू किया तो बहुत सारी बाते समझ में आ गए अभी तक हम समझते थे दूसरे हम यह समझते थे कि हम इतने गए गुजरे हैं कि सामने वाले का हाथ भी नहीं पकड़ सकते हमको लगता यह चुआ छूँत है क्या या इसका वाइरस मेरे हाथ में घुज जाएगा वो नहीं है हमें डर महीं है ना सामने वाले से उनको डर है हर एक के साथ तो डर में से यह निकला है और इसके न अपसेशन उसका लास्ट रिसर्जट है यह लेकिन यह मेरे समझ में आया उनकी प्राइवेट लाइफ देखने के बाद ऐसे कभी समझ में नहीं आता ऐसे तो हम यूरोप जाते हैं आप भी जाते हैं और और जाएंगे आप तो किनके देखो कितने अच्छे लोग हैं हमेशा गले मिलते हैं हमेशा हाथ चुनते हमेशा चूम कर बात करते हैं किस करते हैं वो तो इसलिए करते हैं प्राब्लम तो दूसरा है उनका और ये क्यों है क्योंकि सबको लूट रहे हैं सबको मार रहे हैं सबको प्रतालित कर रहे हैं सबके साथ डेस्पोटिसम कर रहे हैं तो डर तो रहने वाला है मन में जब आप किसी को लूट नहीं रहे हैं मार नहीं रहे हैं प्रतालित नहीं कर इतने बड़े बड़े flyovers क्यों बनाए हैं। उनके यहां महमानों के साथ क्या बात करने की परंपरा है। उसमें से समझने आएगा। घर में इतना decoration क्यों करते हैं। चीजों के प्रतीत में आ सकते क्यों हैं। यह भी होना चाहिए, यह भी होना चाहिए वगरा वागर। उसम बाकी open space कम से कम हो, वस्तुवों से भरना है घर को, open space नहीं रखना है, space का उनका एक concept है, हमारा बिल्कुल दूसरा concept है, हम open space चाहते हैं, तो आप करोड़ पती, मैं तो जाता हूँ दक्षन भारत में, करोड़ पती घरों में जाता हूँ, एक चटाई रखी हुई है, एक रख space कम से कम होगा, तो वस्तुवों से क्यों इतने जुड़े हुए हैं, तो वो उनके मन मैसे समझ में आएगा, तो ऐसी कुछ छोटी-छोटी बाते हैं समझ में आएंगी, तो ये भी समझ में आएगा, कि वो किसानों के साथ ऐसा क्यों करना चाहते हैं, हमारे industry लोगों के औंपलावा हैं, तो looks ऐचना जिमाना झाया सकता झेजित वालावा हैं, हमारे ऑंएते हैं, तो ये एदो लुछ से कंना एंगी, दो से साथे हैं, वे भी पालैंजिता को